नमस्ते, नमस्कार प्यारे बच्चों, गुड आफ्टरनून सभी बच्चों को। सभी बच्चों का स्वागत है आपके प्यारे से परिवार Rojgar with Ankit Defence में। और जिन भी बच्चों का एग्ज़ाम हो चुके हैं जीडी के, उन सभी बच्चों को अब बड़ी शांति मिल रही होगी और बड़े आराम से बैठे होंगे। लेकिन अभी भी कुछ बच्चों के एग्ज़ाम है जो बचे हुए हैं, जैसे कि नर्सिंग वाले बच्चे हैं, अभी अभी आपके ट्रेडमेन वाले, टेक्निकल वाले बचे हुए हैं और उनका एग्ज़ाम अब आने वाली तिथियों में ही है, जैसे कि मंडे से आप लोगों के एग्ज़ाम शुरू हो जाएंगे बेटा। तो उन सभी बच्चों के लिए न, जैसे कि नर्सिंग असिस्टेंट है जहाँ पर बायोलॉजी बहुत अच्छे आपको मार्क्स दिलवाने वाली है, फिफ्टीन क्वेश्चंस आप लोगों को पूछे जाते हैं। तो हम लोगों की मैराथन वगैरह तो हो चुकी थी, पूरा बड़े स्तर पर मैराथन हम लोग कर चुके थे। अब कुछ ऐसी चीज़ें आप लोगों को लास्ट टाइम पर हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं जो आप लोगों को एग्जाम में बड़ी ही महत्वपूर्ण साबित होने वाली हैं। तो इस वर्ड को देखकर डरे ना, क्योंकि हमें पता है कल परसों आप लोगों का अब एग्जाम होने वाला है, तो एग्जाम है तो अब रिवीजन का टाइम आपको ज़्यादा से ज़्यादा देना है। बट आप लोगों को घबराना नहीं है, इस क्लास में आपको कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसा कंटेंट हम लोग प्रोवाइड करेंगे जो एग्जाम में सीधे ही आपको देखने को मिलेगा। तो सिर्फ क्लास को कूल माइंड से कॉपी पेन लेकर बैठ जाओ, देख लो, और जो भी नया फैक्ट लगता है या जो भी इस क्लास के अंदर करवा रही हूँ उसको लिखते जाना, साथ के साथ नोट करते जाना, और रात को आप लोग उसको रिवाइज कर देना। बस इतना कर देना है आप लोगों को लास्ट टाइम में, क्योंकि अब तक जो भी सिलेबस आपका क्लास में था, जो भी मैराथन में था, वो सब हो चुका है, वो सब आप रिवाइज कर चुके होंगे। लास्ट टाइम की डोज ये जो आपको दी जा रही है, इसमें सिर्फ इसका सिर्फ उद्देश्य इतना है बेटा कि आप लोग परेशान ना हो कि हाँ ये भी करना है वो भी करना है। सिर्फ आराम से कॉपी पेन लेकर बैठ जाओ, कुछ क्वेश्चंस बता रही हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुछ चीजें रिवाइज करवा रही हूँ, उनको सुनते चलना बैठकर, और जो नई नई चीजें लग रही हैं, जैसे क्वेश्चंस नए नए कुछ बताऊंगी, उनको लिखते चलना साथ के साथ। बस एक बार पढ़ना ही तो है, रिवाइज ही तो करना है, उसका आंसर बताऊंगी, याद हो गया आपको, जाकर डायरेक्ट एग्जाम में मिलेगा, आप लोग उसको क्या कर देंगे, सही कर कर आ जाएंगे। ठीक है, तो पॉसिबिलिटीज के साथ ही आपको क्लास दी जा रही है कि आपको एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। ठीक है बेटा, तो आ जाओ। हाँ जी, सभी बच्चों का स्वागत है बेटा, सभी बच्चों को राम राम है, गुड आफ्टरनून है। चलिए, तो आज की क्लास में क्या कुछ खास होने वाला है, आज की क्लास में मैं आपको कुछ चीजें हैं रिवाइज कराने वाली हूँ। देखो, जो आप लोगों के जीडी के एग्जाम हुए थे वहां पर भी बीमारियों से क्वेश्चंस खूब बने थे, आपके नर्सिंग असिस्टेंट में भी बीमारियों से क्वेश्चंस खूब बनेंगे बेटा, और कुछ बीमारियां हैं जो मैं आपको रिवाइज करा रही हूँ, ठीक है, और कुछ ऐसे नए क्वेश्चंस मैं आपको दूंगी आज की क्लास में जो आप लोगों को याद कर लेने हैं, और जो भी आपका आगामी एग्जाम है उसमें वो क्वेश्चंस आप लोगों को मिलने की पूरी पूरी संभावनाएं होंगी। ठीक है, तो चलिए।
हाँ अब इधर सुनो। तो बेटा आप लोगों को मैं कुछ पहले ऐसी बीमारियां बता देती हूँ एक बार, जो आप लोगों को रिवीजन में आ जाएंगी, ठीक है। जैसे कि आपको पता है कि आप लोगों ने बहुत सारी ग्लैंड्स पढ़ी थी, ग्रंथियां। अब कई बार ग्रंथियां जब हार्मोन कम निकालती हैं, हार्मोन ज्यादा निकालती हैं, तो कुछ बीमारियां भी हमारे शरीर में हो जाती हैं। प्लस मैंने आपको वायरस से होने वाली बीमारी, जीवाणु से होने वाली बीमारी, प्रोटोजोआ, फंगस, आनुवांशिक रोग, ये सब आपको क्लास में बहुत अच्छे से कराए हैं। आपने कुछ नहीं छोड़ा होगा, सब अच्छे से आपका रिवीजन हो गया होगा। आइए कुछ और एक्स्ट्रा चीजों पर नजर डाल दी जाए बेटा। जैसे कि कुछ अंतःस्रावी बीमारियां आप लोगों को पूछ ली जाएंगी, कुछ हार्मोनल डिजीजेज आपको पूछ ली जाएंगी कि कौन सा हार्मोन ऊपर हो गया, कौन सा हार्मोन नीचे आपके शरीर में हो गया, तो कौन सी बीमारी आपको हो जाएगी बेटा, ठीक है। तो देखो सबसे पहले जेंटेनिज्म, और जेंटेनिज्म मैं आपको पढ़ा चुकी थी पहले भी, एक बार फिर से देख लो बेटा। ये जो जेंटेनिज्म बीमारी है ना, इसको आप लोग कई बार जड़ मानवता भी बोलते हो, जड़ मानवता, ठीक है। तो जड़ मानवता करके आ जाए ना तो यही होगा जेंटेनिज्म, ठीक। इसका कारण क्या है बेटा? पीयूष ग्रंथि की अग्रपालिका से एसटीएस हार्मोन के अधिक स्त्रवण के कारण। अब एसटीएस हार्मोन का एक और नाम है, आप लोग मेरे साथ के साथ बोलते चले जाओगे, इसका नाम क्या होता है? ग्रोथ हार्मोन है बेटा ये। तो ये ग्रोथ हार्मोन जब आपके शरीर में ज्यादा बन जाता है तो हम लोगों को जड़ मानवता बीमारी हो जाएगी, यानी कि भीम कायता रोग भी इसी को बोलते हैं। और मैंने जो एग्जाम में, मैंने जो क्लास में आपको टर्म बताई थी वो यही थी, भीम कायता। तो भीम कायता, जड़ मानवता या जेंटिज्म जो बीमारी होती है वो ग्रोथ हार्मोन, जिसका दूसरा नाम एसटीएच हार्मोन है, इसी की अधिकता से हो जाती है। और आपको पता है ग्रोथ हार्मोन कौन निकालता है? पिट्यूटरी का अग्रभाग निकालता है। तो सीधा सीधा एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेगा कि जड़ मानवता, भीम कायता या जेंटेनिज्म किस हार्मोन की अधिकता या कमी के कारण होती है? तो याद रखना ग्रोथ हार्मोन की अधिकता के कारण होती है, कमी के कारण नहीं, ठीक है। आ जाओ आगे। अगली बीमारी है बेटा मधुमेह इंसिपिडस, डायबिटीज इंसिपिडस जिसको आप लोग बोलते हो, ठीक है। ये किसके कारण होती है? वैसोप्रेसिन या एडीएच की कमी के कारण। देखो डायबिटीज दो तरीके की होती है आप लोगों की, एक तो ये डायबिटीज इंसिपिडस होती है और एक होती है केवल डायबिटीज जो होती है। तो डायबिटीज जो आप लोगों को पूछ ले कभी एग्जाम के अंदर कि ये जो डायबिटीज है ये किसकी कमी से होती है, तो इंसुलिन के कमी की वजह से होती है बेटा, इंसुलिन हार्मोन की कमी की वजह से, ठीक है। इंसुलिन की कमी जब आपके शरीर में हो जाती है तो हो जाती है। लेकिन कई बार डायबिटीज इंसिपिडस जो होती है इसका जो कारण है वो वैसोप्रेसिन हार्मोन की कमी भी देखा गया है। तो ऑप्शन को बड़े ध्यान से पढ़ना है, डायबिटीज पूछे तो इंसुलिन हार्मोन की कमी से और डायबिटीज इंसिपिडस पूछे तो एडीएच हार्मोन की कमी की वजह से, ठीक है। चलो वही चीज सेम इंग्लिश में यहाँ पर लिखी हुई है। जेंटेनिज्म क्या होता है? Due to excessiveness secretion of S T H hormone, somatotrophic hormone इसकी फुल फॉर्म होती है, सोमैटोट्रोफिक हार्मोन क्लास में कराया था बेटा। इसी का दूसरा नाम जीएच भी होता है, वहां लिखा हुआ है, ठीक है। चलो आओ अब आगे मैं चलती हूँ, आप लोगों को आगे बताती हूँ कुछ और बीमारियां। जैसे आपको पूछ ले गॉइटर, गॉइटर यानी कि इसको बोलते हैं बेटा घेंगा रोग।
इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। घेंगा बीमारी जो होती है ये किसके कारण होती है? तो घेंगा का संबंध होता है थायराइड ग्रंथि से, और थायराइड ग्रंथि निकालती है थायरोक्सिन हार्मोन। तो चीजें आ रही है रिवीजन में बेटा, ठीक है, सुनते चलो। तो थायरोक्सिन की कमी के कारण क्रिटिनिज्म तथा मिक्सोडीमा रोग भी होता है। देखो साथ के साथ याद रखना, गॉइटर तो होता ही होता है थायरोक्सिन हार्मोन की कमी से, साथ में गॉइटर के साथ कुछ और नाम लगाकर भी दे सकता है। आपको पूछ ले क्रिटिनिज्म, आपको पूछ ले मिक्सोडीमा, तो बेटा ये गॉइटर के साथ साथ होने वाली बीमारियां हैं, क्रिटिनिज्म और मिक्सोडीमा। ये भी किसके कारण होती है? थायरोक्सिन की कमी के कारण। सीधा सीधा याद रख लेना, आज रात को रिवाइज करना है बैठकर, ठीक है। क्रिटिनिज्म और मिक्सोडीमा ये बीमारियां भी थायराइड की घेंगा, घेंगे के साथ चलती हैं और थायरोक्स, थायरोक्सिन हार्मोन की कमी के कारण होती हैं। आ जाओ अगला है बेटा एक्सोथैलेमिक गॉइटर, जिसको बोलते हो, बताया था आंखों का घेंगा, तो एक्सोथैलेमिक गॉइटर जो है ये थायरोक्सिन की अधिकता के कारण होता है। तो ये तो कमी के कारण होने वाली बीमारियां हैं जो ऊपर लिखी हुई है, और ये बेटा जब थायरोक्सिन हार्मोन अधिक हो जाता है उसके कारण होने वाली बीमारियां हैं। कोई दिक्कत आई थी कि यहाँ तक नहीं होनी चाहिए किसी भी बच्चे को, है ना। हाँ, घेंगा जो कि आयोडीन की कमी से होता है, बहुत बेहतरीन बताया भी था मैंने आपको। इसका मतलब बहुत अच्छा रिवीजन आप लोगों का हो चुका है। आयोडीन की कमी के कारण होता है, कमी के कारण तो आयोडीन की होगा, लेकिन थायरोक्सिन हार्मोन पूछ ले या किस हार्मोन की कमी के कारण, तो हार्मोन का नाम बताओगे थायरोक्सिन, ठीक है। चलो अब देखते हैं आगे, यहाँ पे भी वही चीज लिखी हुई है, due to the deficiency of thyroxine also cretinism and myxoedema. Myxoedema और क्रिटिसिज्म भी होती है बेटा। और goitre due to excess secretion of hyper thyroxine hormone, जो थायरोक्सिन हार्मोन है उसी के कारण होता है गोइटर या एक्सोथैलेमिक गोइटर, जिसको आंखों का घेंगा भी आप लोग बोलते हो। आ जाओ अब और कुछ बीमारियां जैसे कि टिटेनी, टिटेनी या टेटनस मैंने आपको पढ़ाया था, जो कि एक जीवाणु से होने वाली बीमारी है। लेकिन कई बार जो टिटेनी होता है ये जीवाणु का इन्फेक्शन ना होकर, बैक्टीरिया का इन्फेक्शन ना होकर एक हार्मोन के द्वारा भी हो जाता है बेटा, जो कि पैराथॉर्मोन होता है। पैरा हो, पैराथायरॉइड या पैराथॉर्मोन जो होता है इसके कम स्रवण के कारण भी टिटेनी हो सकता है। तो ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा। देखो ऑप्शन पर डिपेंड करेगा। अब आपको ऑप्शन कैसे दिए हैं, आपको पूछ ले टिटेनी रोग का कारण क्या है, बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ, फंगस। जब ऐसे करके ऑप्शन दे तो आपको पता है टिटेनी जीवाणु के कारण होता है। जीवाणु का नाम कराया था क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी, ठीक है, क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी कराया था क्लास में, क्लोस्ट्रीडियम, क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी, ठीक है, क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी।
ये कराया था आपको क्लास में। लेकिन बेटा ये जो आप लोगों का टिटेनी रोग है ना, ये पैराथॉर्मोन की कमी के स्रावण के कारण भी होता है। जब पैराथायरॉइड हार्मोन कम हो जाए आपकी बॉडी में, तब भी टिटेनी का हो सकता है रोग, ठीक है। समझ में आ गई? टिटेनी वो टेटनस था जो एक जीवाणु से होता था। देखो डिफरेंस करके याद करना आप लोग। देखो ये जो बैक्टीरिया से मैंने आपको बताया है ना, इसका नाम यहाँ नीचे लिख रही हूँ, टिटेनस जिसको आप लोग बोलते हो, टिटेनस या टेटनस करके जिसको आप बोलते हो, ठीक है, टेटनस करके जिसको आप बोलते हो। तो जब आपको टेटनस पूछेगा ना तो आप लोग क्या आंसर करोगे? जीवाणु करोगे बेटा, बैक्टीरिया। और कौन सा बैक्टीरिया ये जो लिखा हुआ है। लेकिन जब आपको पूछेगा टिटेनी तो कंफ्यूज नहीं होना आप लोगों को। ये टिटेनी रोग जो होता है इसमें भी क्रैम्प्स होते हैं, मसल्स में ऐंठन आ जाती है, तो ये भी किसके कारण होता है? पैराथॉर्मोन के कमी के कारण होता है। तो दोनों अलग हैं, थोड़ा सा ध्यान देकर पढ़ना है आप लोगों को, ठीक है। इसीलिए टिटेनी मैंने पहले ही आपको बैक्टीरिया लिखवाया था, जिससे आप लोग चीज़ों को कोरिलेट करके अच्छे से पढ़ सकें, ठीक। आ जाओ, तो बिल्कुल अलग करोगे। टिटेनी पूछेगा तो पैराथोर पैराथॉर्मोन याद रखना, टिटेनस पूछेगा तो जीवाणु क्लोस्ट्रीडियम, ठीक है। अब देखो वायरोलिज्म जो बीमारी होती है ये किसके कारण होती है? एड्रेनलिन के अधिक स्त्रवण के कारण होती है वायरोलिज्म बीमारी। तो वायरोलिज्म देखकर लग रहा है जैसे वायरस से होगी, है ना, लेकिन है नहीं बेटा। तो ये भी थोड़ा सा दिमाग में रखकर जाना। बाकी जो आपको क्लास में कराए वो तो सब आपको आते ही हैं, ये थोड़ी सी कुछ अलग टर्म है जो आपको रिवाइज कर लेनी है, पूछी जा सकती है। तो वायरोलिज्म जो होता है ये भी एड्रेनलिन की अधिकता के कारण होता है, ठीक है। चलो आ जाओ, हाँ क्लर्क वाले ले लो, ठीक। चलो आ जाओ अब इधर, अब अगले पर चलते हैं बेटा। देखो ये आ गया डायबिटीज, जो मैंने आपको पीछे अभी अभी बताया था, वो डायबिटीज इंसिपेलिस था, ये डायबिटीज है केवल, मधुमेह। तो किसके कारण? इंसुलिन के कम स्त्रवण के कारण। तो डायबिटीज किसके कारण होता है? मधुमेह रोग जो होता है ये इंसुलिन के कम स्त्रवण के कारण होता है, ठीक है। अब एक और बीमारी आती है एडिसन रोग, एडिसन्स डिजीज जिसको बोलते हो बेटा, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, एडिसन का रोग पूछ लेगा आपको। तो ये कोर्टीन के कम स्त्रवण के कारण होता है। कोर्टीन एक हार्मोन ही है बेटा, इसके कम स्त्रवण के कारण होता है, कोर्टीन के कम स्त्रवण के कारण होता है एडिसन का रोग, ठीक है। समझ में आई बात? तो ये जो कुछ बीमारियां ऐसी हैं जिनको आपको पता भी है और कुछ जो नहीं लग रही है, कॉपी पेन ले लो और उनको लिख लो, ठीक है। क्योंकि ये बहुत ज़्यादा छांट कर, बहुत ज़्यादा कलेक्शन कर कर, बहुत ज़्यादा पेपर की छानबीन कर कर तब मैं उठा कर लाई हूँ कि कहीं यहाँ से क्वेश्चन ना बन जाए, ठीक है। इस क्लास को कराने का लास्ट टाइम में उद्देश्य यही है, जितना आपको करा चुकी थी वो सफिशिएंट था बेटा, क्वेश्चन मिलेंगे वहां से, बेफिक्र रहो। बट ये कुछ ऐसी चीजें मैं उठाकर लेकर आई हूँ जिससे कि आप लोगों का जो शक है वो बिल्कुल अलग हो जाएगा। क्योंकि अगर क्वेश्चन पेपर का लेवल बहुत ज़्यादा टफ भी होता है तो यहीं से फिर वो क्वेश्चंस बनकर आ जाएंगे और आप उसको भी पुटअप कर पाओगे। तो छोड़ा कुछ नहीं है, सब आपके सामने उड़ेल दिया है लाकर, ठीक। आ जाओ अब।
तो ये लास्ट टाइम का रिवीजन है, बस इसको एक बार देख लेना। देखो बोनापन भी कई बार पूछ लेता है कि बोनापन, ड्रॉफनिज्म जो होती है ये किसके कारण होती है, तो जब ग्रोथ हार्मोन कम निकलेगा बेटा, देखो ग्रोथ हार्मोन है भाई, अच्छी मात्रा में निकल रहा है तो सही नॉर्मल ग्रोथ करेगा, जैसे कि भाई साढ़े साढ़े क्या आप लोग पाँच छः फीट तक मान लो, कोई लड़के जो होते हैं उनकी जो अच्छी खासी हाइट है वो छः फीट तक होती है, उसके बाद जो उनकी हाइट है ना वो एक्स्ट्रा है, वो अधिक अधिक हो रही है फिर उनकी हाइट, तो वहां पर ग्रोथ हार्मोन ज्यादा निकल रहा है, इसीलिए उनको भीमकायता रोग हो जाएगा, इसीलिए उनकी हाइट बढ़ती चली जाएगी, सात सात फीट हो जाएगी। जबकि जो आप लोगों की नॉर्मल हाइट है, मान लो लड़कियों में पाँच फीट है, या आप उससे नीचे जब जा रहे हैं, आपने बोने लोग देखे होंगे है ना जो छोटे होते हैं, उनमें दिक्कत क्या हुई, तो उनका जो ग्रोथ हार्मोन था वो कम मात्रा में निकला, इसीलिए सीधी सी बात है बेटा, जब ग्रोथ हार्मोन कम निकलेगा तो बोनापन, ज्यादा निकलेगा तो भीम कायता यानी भीम की तरह हो जाएंगे। तो वो यहाँ पे कह रहा है कि बोनापन किसके कारण आता है, ग्रोथ हार्मोन की कमी के कारण बेटा क्या हो जाता है, बोनापन, जिसको एक्रोमोगोली भी बोला जाता है, ये भी याद रखना, एक्रोमोगोली भी याद कहा जाता है बोनेपन को बेटा, ठीक। अब देखो एक्रोमोगोली यानी कि ग्रोथ हार्मोन की अधिक स्रवण के कारण इस बीमारी में हाथ पैर तथा चेहरे की हड्डियां काफी बड़ी हो जाती हैं। देखो कई बार आपने देखा होगा कि आप लोगों के अंदर आ, पूरी बॉडी ग्रोथ ना कर कर बॉडी के कोई ऑर्गन ग्रोथ कर जाते हैं, जैसे हाथ इतना लंबा हो गया, बॉडी तो छोटी है, हाथ इतना लंबा हो गया, आपका बॉडी बहुत छोटी है नीचे का हिस्सा, लेकिन सर इतना बड़ा हो गया, उसी को बोलते हैं एक्रोमोलॉजी। तो आपको इन बीमारी के साथ साथ कुछ और सिम्टम भी नजर आते हैं, जैसे बोनेपन के साथ एक्रोमोलॉजी भी देखा जाता है। तो कहीं कहीं क्या होता है, बॉडी के किसी भी ऑर्गन का एक्सेस ग्रोथ कर जाना, ये होता है एक्रोमोलॉजी। बॉडी के किसी भी अंग का अतिरिक्त बढ़ जाना, जैसे बॉडी तो छोटी है पूरी लेकिन हाथ बहुत लंबा हो गया, पैर बहुत लंबा हो गया, सर का जो हड्डियां हैं उनका आकार बहुत बड़ा हो गया, वो हो जाता है एक्रोमोगोली, ठीक है। तो याद रखना ये क्या होता है कि बॉडी के अंदर कभी कभी क्या होता है कि ग्रोथ हार्मोन ज्यादा सीक्रेट होना शुरू हो जाता है, जिसके कारण हाथ एक लंबा, जैसे दवाइयां नहीं खाते हो कई बार आप लोग लंबा होने की, बोलते हैं ना उनके साइड इफेक्ट हो जाएंगे कि भैया हाथ लंबा हो जाएगा, पैर लंबा हो जाएगा, वही साइड इफेक्ट है ये। तो कई बार पूछ लेगा कि ये साइड इफेक्ट किसके कारण, तो बेटा आपके हाथों में पैरों में जो सीक्रेशन होता है ग्रोथ हार्मोन का वो ज्यादा हो जाता है, जिसके कारण एक्रोमोगोली हो जाती है बोनेपन के साथ, ठीक है। तो इसमें यही लिखा हुआ है चेहरे की हड्डियां काफी बड़ी हो जाती है तथा संयोजी ऊतक काफी मोटे हो जाते हैं। तो इस पर भी एक नजर डालकर जाइएगा आप लोग, ठीक है। वही इंग्लिश में लिखी हुई है चीज, due to the deficiency of growth hormone, acromegaly due to excess secretion of growth hormone in this disease that bone of hand, feet and face become very large and connective the tissue become very thick. तो भैया बोनापन तो होना ही होना है कमी के कारण, लेकिन कई बार बोनेपन के साथ साथ हाथ पैर लंबे हो जाते हैं, पूरी बॉडी ग्रोथ ना कर कर कोई विशेष स्पेसिफिक ऑर्गन जब ग्रोथ करेगा उसको बोलेंगे एक्रोमोलॉजी, ठीक है। बेटा क्लर्क के लिए ले सकते हो, फिर आप लोग कॉपी पेस्ट मत करो, वैसे एनए के लिए स्पेशली नर्सिंग असिस्टेंट के लिए है बेटा, ठीक है। अब देखो इधर।
मिक्सोडीमा क्या होता है बेटा? मिक्सोडीमा थायरोक्सिन हार्मोन के अपर्याप्त स्त्रवण के कारण होता है मिक्सोडीमा रोग, यानी जब थायरोक्सिन हार्मोन अधिक मात्रा में निकलेगा तो मिक्सोडीमा, ठीक है। ग्रेव्स, ग्रेव डिजीज या ग्रेव का रोग भी बोल पूछ लिया जाता है। यह वयस्कों में थायरोक्सिन हार्मोन के अतिस्रवण के कारण होता है, यानी ये भी अधिकता के कारण होती है ग्रेव डिजीज जो होती है, ठीक है। और ये अपर्याप्त स्त्रवण यानी कि निकले ना नीचे, मैं लिख रही हूँ यहाँ पर, ये कमी के कारण होगा और ये किसके कारण होगा बेटा? अधिकता के कारण। समझ में आ गई बात? तो अतिस्रवण यानी अधिकता और अपर्याप्त स्त्रवण यानी कमी के कारण, due to the insufficient secretion, ठीक है, कमी के कारण। It is cause due to the over secretion, over secretion होगा अधिकता और इनसफिशिएंट मतलब कमी के कारण। आ जाओ नेक्स्ट डिजीज पर चलते हैं बेटा। अब कुछ ऐसी बीमारियां हैं जो हार्श रोग के नाम से जानी जाती हैं, जिनको आप लोग डेफिशिएंसी डिजीज भी बोलते हो बेटा। डेफिशिएंसी डिजीज यानी अल्पता रोग यानी हार्श रोग। अब देखो जैसे कि ओट्रियोस्क्लेरोसिस जो होती है, ये बीमारी है धमनियों का कठोर हो जाना। सीधा सीधा पूछ लेगा जिस बीमारी में धमनियां कठोर हो जाती है उनको क्या बोलते हैं, तो आर्ट्रियोस्क्लेरोसिस बोलते हैं बेटा। आर्टरी मतलब धमनी होता है, उन्हीं से संबंधित बीमारी है, ट्रिक करके कोरिलेट कर लेना, ठीक है। आर्ट्रियोस्क्लेरोसिस होती है बेटा ये बीमारी। हाइपरटेंशन मतलब बीपी अधिक हो जाना, दिखा हुआ है अधिक रुधिर दाब। ल्यूकेमिया आप लोगों को पता ही है, रुधिर कैंसर, जिसमें आप लोगों की जो डब्ल्यूबीसी है उनकी संख्या अधिक हो जाती है, ठीक है। कैटारेक्ट जो कि आंख में होता है बेटा, नेत्र के लेंस का अपारदर्शक हो जाना, यानी जो आंखों का जो लेंस है वो अपारदर्शक हो जाता है, ठीक। चलो तो ये सारी बीमारी भी एक बार देख लेना। ल्यूकेमिया हो गया, हाइपरटेंशन हो गया, आर्टियोस्क्लेरोसिस हो गया, या फिर कैटरेक्ट हो गया, ये सब आप लोग जानते हो, सिर्फ धीरे धीरे रिवाइज करना चीजों का। अब कुछ ऐसी अभाव बीमारियां होती है जो विटामिन की कमी के कारण होती है, ये भी कराई हुई है, एक बार देख लो। जीरोफ्थैल्मिया, विटामिन ए की कमी के कारण नेत्र में कॉर्निया का शुष्क हो जाना होता है, इसको ड्राई आइज भी बोलते हैं, आपको बताया था। ये कौन सी बीमारी है बेटा, इसको ड्राई आइज भी बोलते हैं। नेक्टोलेपिया, नेक्टोलेपिया को आप लोग रतौंधी भी बोलते हो बेटा, रतौंधी। और रतौंधी जो होता है ना, ये आप लोग याद रखोगे, इसको मीजल्स नाइट ब्लाइंडनेस के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि इसके अंदर आप लोगों को मीजल्स के लक्षण भी दिखते हैं बेटा। यानी ये भी एग्जाम में क्वेश्चन है, मैं कराऊंगी अभी लास्ट में, पूछा जाएगा आप लोगों को। तो ये भी याद रखना कि ये जो आप लोगों का जीरोफ्थैल्मिया होता है या नेक्टो नेक्टोपिया होता है जिसको रतौंधी बोलते हो, ये किससे संबंधित होता है? मीजल्स से बेटा। मीजल्स पढ़ाया था ना आप लोगों को, खसरा जिसको बोलते हो, बीमारी पढ़ाई थी ना, ये वायरस से होती है, तो इसके अंदर ये भी सिम्टम दिखते हैं आप लोगों को, ठीक है, मीजल्स के। <clears throat> तो ये चीजें पूछी जा सकती है कि नाइट ब्लाइंडनेस जो होता है इसको, इसका संबंध किससे है, या जीरोफ्थैल्मिया इसका संबंध किससे है, तो बेटा मीजल्स से होता है, ठीक है। आ जाओ अब देखोगे आगे की बीमारियां। क्वाशिकोर, क्वाशिकोर पता है प्रोटीन की कमी से होती है बीमारी, ठीक है।
फाइलेरिया रोग बेटा मैंने कराया था, एलिफेंटियासिस फाइलेरिया जो होता है, वाउचेरिया ब्रॉनक्राफ्टी जो कराया था क्लास में, उससे बेटा, ठीक है, वाउचेरिया ब्रॉनक्राफ्टी से होता है। अब देखो क्वाशिकोर जो है ये प्रोटीन की कमी से आपको पता है, बेरी बेरी बेटा विटामिन बी वन की कमी से आपको पता है, स्कर्वी बेटा विटामिन सी की कमी से है, और स्कर्वी को आप लोग ब्लीडिंग गम भी बोलते हो बेटा, क्या बोलते हो? ब्लीडिंग गम्स, यानी मसूड़ों से खून आना। तो मसूड़ों से खून आना क्या होता है? यही होती है ये बीमारी, ठीक है, मसूड़ों से खून आना स्कर्वी को ही बोला जाता है, ब्लीडिंग गम्स। रिकेट्स आपको पता है बच्चों में होता है विटामिन डी की कमी से, और विटामिन डी ये सब इनके केमिकल नेम क्या है ये सब भी आप लोगों को साथ के साथ लिखना है। एक बार फिर से सुन लो, बता देती हूँ। बी वन का केमिकल नेम क्या होता है बेटा? थाइमीन, क्लास में कराया था, है ना। आपका जो स्कर्वी है विटामिन सी की कमी से होता है, सी का नाम एस्कॉर्बिक एसिड पूछा गया था आपके जीडी के एग्जाम में। रिकेट्स जो होता है बेटा ये बच्चों में होता है डी की कमी से, और डी का नाम है कैल्सीफेरोल। तो साथ के साथ ये चीजें भी आपने रिवाइज कर ली होंगी क्योंकि एग्जाम आपका अब आने ही वाला है, ठीक है। चलो तो ज्यादा दूर नहीं है एग्जाम भी, आपको पता ही है, कल परसों, ठीक। आ जाओ, due to deficiency of vitamin B one, due to deficiency of vitamin C, vitamin D deficiency से हो जाता है रिकेट्स। सब पता है आपको, रिवाइज चल रहा है अच्छे से, ठीक है। अब इधर देखो, हाँ अब इधर देखो, अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ेंगे बेटा। अगली बीमारी क्या है? ऑस्टियोमलेशिया, ठीक। ऑस्टियोमलेशिया जो होती है विटामिन डी की कमी के कारण होती है, आपको पता है। और हेमरेज या हेमरेज जिसको बोलते हो, ये के की कमी के कारण हो जाता है। तो कई बार पूछ लेता है कि हेमरेज जैसी समस्या किस विटामिन की कमी से होती है, क्लास में लिखवाया था के की कमी से, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप लोगों ने पढ़ ली होंगी बेटा। पेलेग्रा को देखो, यहाँ पे लिखना विटामिन बी थ्री, यहाँ पर बी थ्री लिखना, ये बी फाइव नहीं है बेटा, बी थ्री लिखना इसको पेलेग्रा, क्योंकि ये पुरानी बुक्स में कई बार मेंशन किया होता है, लेकिन आपको बी थ्री लिखना है। निको, निकोटेनिक एसिड जो होता है, ठीक है, इसको ठीक कर लेना। आ जाओ आगे, अब चलते हैं, कुछ क्वेश्चंस कराती हूँ मैं आप लोगों को, जिससे आप लोगों को चीज़ें हैं वो रिवाइज हो जाएंगी बहुत अच्छे से। चलिए तो बेटा आपके जो सिलेबस में पोल्यूशन वाला चैप्टर था उसको आपको खुद करना था, अच्छा चैप्टर था, इजी था, वहीं से कुछ प्रैक्टिस सेट या कुछ क्वेश्चंस ऐसे जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, आओ करो। भूमि प्रदूषण के बारे में पूछा गया था बेटा, भूमि प्रदूषण का प्रमुख स्रोत क्या है बताओ जल्दी। शहरी कूड़ा, खेतों में प्रयुक्त कीटनाशक, जंगलों की कटाई या ए और बी दोनों। बिल्कुल यहाँ पर डी ऑप्शन सही होगा। शहरी कूड़ा करता है मिट्टी को प्रदूषित, खेतों में जो कीटनाशक लगाते हो वो भी मिट्टी को प्रदूषित करते हैं। जंगलों की कटाई से जो भूमि का प्रदूषण है वो बेसिकली नहीं हो सकता, ठीक है। डिफॉरेस्टेशन, मिट्टी का कटाव जरूर होता है बट पॉल्यूटेड पॉल्यूशन नहीं होता है मिट्टी का। तो ए और बी यहाँ पे दोनों है, ऑल ऑफ these दिया होता तो लगा सकते थे, तो डी ऑप्शन यहाँ पे अभी के लिए सही होगा और यही आप, आपके एग्जाम में दिया हुआ था, ठीक है। आ जाओ आगे।
निम्न में से कौन सा जीवों द्वारा अपविघटनीय प्रदूषण नहीं है? यानी कि बायोडिग्रेडेबल कौन सा नहीं है, जो कि मिट्टी में नहीं मिलेगा, ऐसे है जो मिट्टी में हमेशा बना रहेगा वो कौन सा है? बायोडिग्रेडेबल कौन सा नहीं है बेटा? मल वहित पदार्थ, डीडीटी, डेयरी से प्राप्त दूषित जल या चमड़ा उद्योग द्वारा प्रदूषित पानी। जल्दी बताओ इसका आंसर क्या होगा? बायोडिग्रेडेबल कौन सा है? हाँ बिल्कुल सही बात है बेटा, जो डीडीटी है इसका जो छिड़काव करते हो ना आप लोग, ये बिल्कुल हानिकारक होता है, ये बायोडिग्रेडेबल बिल्कुल भी नहीं है बेटा, ठीक है। बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट नहीं है, ये मिट्टी में ऐसे का ऐसे ही पड़ा रहेगा और मिट्टी में घुलेगा नहीं। तो जो मिट्टी में नहीं घुलेंगे वो कौन होते हैं? नॉन बायोडिग्रेडेबल। तो यहाँ पे पूछ रहा है बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट नहीं है, ठीक है। तो ये मिट्टी में घुलता नहीं है, ऐसे ही रखा रहता है, इसीलिए खतरनाक होता है डीडीटी जो होता है। आ जाओ आगे, ये सब घुल जाएंगे, ठीक। आओ नेक्स्ट, फेफड़ों के कैंसर का प्रमुख कारण क्या है बताओ? The main causes of lung cancer. Lung cancer जो होता है वो किसके कारण होता है? वायु में CO2 की बढ़ोतरी के कारण, वायु में SO2 की बढ़ोतरी के कारण, स्मोकिंग के द्वारा या अत्यधिक मदिरा पान के द्वारा। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो स्मोकिंग से ही होगा बेटा क्या, फेफड़ों का कैंसर। जो स्मोक करेगा उसको तो होगा ही होगा, प्लस दूसरों को भी हो जाएगा, क्योंकि जब ये स्मोक करेंगे तो धुआं निकालेंगे, धुएं में ये सारे पोषक, ये सारे के सारे पोल्यूटेंट होंगे, सारे पोल्यूटेंट उपस्थित है तो दूसरे व्यक्तियों के अंदर भी ये जाएगा। तो इन सब का कारण क्या है बेटा? स्मोकिंग, धूम्रपान मत किया करो, स्मोकिंग जो करते हैं, ठीक है। आ जाओ, तो खुद तो कैंसर होगा ही होगा, दूसरों को भी हो जाएगा। आओ आगे, ताजमहल को क्षति पहुंच सकती है बताओ किससे? Taj Mahal can be damaged, Yamuna में बाढ़ से, अधिक ताप पर संगमरमर के अपघटन द्वारा, मथुरा तेल रिफाइनरी से निकले वाले प्रदूषकों से, या उपरोक्त में से कोई भी नहीं। बताओ। <clears throat> हाँ, हे फीवर पूछा था, ठीक है। आ जाओ, अब इधर आओ बेटा, अब बताओ जल्दी से, ताजमहल को क्षति पहुंच किससे पहुंच सकती है? यमुना में बाढ़ से, अत्यधिक ताप पर संगमरमर अपघटन से। तो बिल्कुल बेटा यहाँ पे सी आंसर जो बच्चे बता रहे हैं एकदम सही होगा। Air pollutant released from Mathura oil refinery, जो मथुरा के तेल कारखाने हैं उनसे जो प्रदूषक पदार्थ निकल रहे हैं वो संगमरमर को कर रहे हैं क्षतिग्रस्त, ठीक है। तो ताजमहल इस कारण हो सकता है, एग्जाम का ही क्वेश्चन था। आ जाओ नेक्स्ट, पोल्यूशन से क्वेश्चन है। प्रदूषण से मुक्त रखने हेतु घर की बागियों में स्विस प्लांट, जिसको मॉन्स्टेरा डेलिसिफोसा भी बोलते हैं, लगाने से लाभ होता है। जल्दी बोलो। जो प्रदूषण से मुक्त रखने के लिए कुछ प्लांट भी आते हैं, जिसमें से एक प्लांट आपको पूछ लिया था, स्विस प्लांट। इसका काम क्या होता है बेटा? तो याद रखना, सांप काटने के इलाज, खांसी, घाव, बुखार में कारगर होता है ये, ठीक है। तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा इसका। तो ये हो सकता है क्वेश्चन पूछ लिया जाए आपको फिर से, तो याद रखना। तुलसी पर पूछ लिया जाए, पीपल पर पूछ लिया जाए, आपको पता ही है औषधीय पौधे होते हैं।
पीपल का पेड़ जो होता है ये बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन रिलीज करता है, इसीलिए इसकी पूजा की जाती है। तुलसी में बहुत सारी एंटीबैक्टीरियल या एंटी सेप्टिक प्रॉपर्टी होती है तुलसी के अंदर, बहुत अच्छी दवाई औषधि के रूप में काम करता है। तो याद रखना ये छोटे छोटे फैक्ट जो आप खुद कर सकते हो, ठीक है। आओ आगे, ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन मानव स्वास्थ्य हेतु हानिकारक है। जो गैसेस है बताओ, ग्रीन हाउस गैसेस कौन कौन सी है? Methane, nitrous oxide, carbon dioxide या ये सभी? बिल्कुल ये सभी की सभी गैसें हैं जो कि आप लोगों का ग्रीन हाउस इफेक्ट दिखाती हैं। ठीक, आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्न में से कौन से प्रदूषक शंख, सीपी आदि में रहकर प्राणियों के लिए सर्वाधिक हानिकारक होते हैं? Which of the following pollutant are most harmful to living beings by living in conch shell etc। तो बेटा कॉपर और जिंक जो होते हैं, ये जो एलिमेंट हैं, ये आपके जो शंख सीपी होते हैं इनके अंदर रहकर क्या करते हैं, पोल्यूटेंट यानी प्राणियों के लिए हानिकारक सिद्ध होते हैं। तो ये वाला क्वेश्चन भी पूछा था, इसको अच्छे से कर लेना, पूछा जा सकता है आप लोगों को भी, ठीक है। आइए नेक्स्ट, कौन सी बीमारी प्रदूषण के कारण होती है या बढ़ जाती है बताओ। Which disease is caused और aggravated by the pollution? Pollution जल्दी बताओ। स्कर्वी है, र्यूमेटिज्म है, हीमोफीलिया है, ब्रोंकाइटिस है, ठीक है। चलो अब देखो इधर, <clears throat> अब देखो इधर पेडोलॉजी होता है बेटा आप लोगों का मिट्टी का अध्ययन, ठीक है, सॉइल, मिट्टी जो होती है। अब देखो इधर स्कर्वी आपको पता है सी की कमी से है। र्यूमिनेंटिज्म जो आपके र्यूमिनेंट होते हैं, जुगाली करने वाले जानवर, उनके अंदर। हीमोफीलिया आपको पता है एक आनुवांशिक रोग है। ये ब्रोंकाइटिस जो होती है ये आपके फेफड़ों से संबंधित बीमारी है बेटा, लंग्स से रिलेटेड बीमारी है, फेफड़ों से। तो यही हो जाती है आपके अंदर प्रदूषण से संबंधित बीमारी। तो लगातार पोल्यूटेंट हवा के अंदर सांस लेने से धूल मिट्टी के कण आपके फेफड़ों में जाएंगे और ब्रोंकाइटिस कर सकते हैं, ठीक है, फेफड़ों की बीमारी होती है ब्रोंकाइटिस। चलो आगे देखो, किसी प्राकृतिक प्रदेश में पाई जाने वाली जंगली तथा पालतू जीव जंतुओं एवं पादपों की प्रजातियों की बहुलता को क्या कहा जाता है? तो आपको इकोलॉजी दिया हुआ था बेटा चैप्टर में, तो वहां पर पूछ रहा है कि किसी प्राकृतिक प्रदेश में पाई जाने वाली जंगली और पालतू जीवों की या पादपों की जो प्रजातियां उनको क्या कहेंगे? तो ये होता है बेटा जैव विविधता, ये होता है बायोडाइवर्सिटी, ठीक है। देखो कैसे भैया, किसी भी प्रदेश में जंगली जानवर भी हैं, पालतू भी है। पालतू अलग है जिनको घरों में रख सकते हो, जंगली वो है जो जंगल में रहेंगे। वैसे ही प्लांट के बारे में भी बात हो रही है, तो ये वेरी वेराइटी पाई जा रही है, ये वेरिएशन है जीवों के अंदर बेटा, तो इसको आप लोग बोलते हो बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट देख, देखो बाकी इकोलॉजी से मैंने आपको क्वेश्चंस कराए थे, ठीक है। अब इधर देखो, वह अनोन्य क्रिया जिसमें एक आबादी जो परभक्षी रूप में होती है उसे लाभ पहुंचता है दूसरी आबादी की तुलना में जिसका शिकार एवं समाधान होता है।
और प्रे की भांति होती है और परभक्षी सामान्यतः प्रे से बड़ा होता है, क्या कहलाती है? तो बताओ, परभक्षण, परजीविता, एम एमनेसलिज्म या फिर सहयोगिता। तो बेटा यहाँ पर परजीविता होगा। परजीविता का मतलब क्या है? किसी जीवित के ऊपर रहकर शिकार करने वाला जो व्यक्ति है या जो जानवर है। देखो यहाँ पे क्या पूछ रहा है, परभक्षी कौन होते हैं? जैसे कि आपके गिद्ध होते हैं बेटा, गिद्ध आपको पता है ना गिद्ध क्या काम करते हैं, कोई भी लाश पड़ी हुई है उसको खाते हैं, ठीक है, या फिर कोई जानवर घायल हो गया है उसको खाना शुरू कर देते हैं, जो गिद्ध वगैरह होते हैं या जो दूसरे पक्षी होते हैं जैसे कि क्रो वगैरह हो जाते हैं। तो यहाँ पे वही बात कह रहा है कि ऐसी आबादी या ऐसी जंतु जो कि क्या करते हैं, शिकार करते हैं प्रे की तरह, उसको खाते हैं, तो वो हो जाते हैं परजीवी बेटा। तो पैरासिटिज्म इसको आप लोग बोलते हो, पैरासिटिज्म, ठीक है। आ जाओ अब इधर, हम शिख जो हिम शिखर होते हैं उन पर उगने वाले पौधे कैसे होते हैं? हिम शिखर जानते हो, the plants that grow on the snow peaks, जो बड़ी बड़ी वो है बर्फ की जो चोटियां हैं उन पर उगने वाले जो प्लांट होते हैं उनको बोलते हो एल्पाइन, और उस रीजन को एल्पाइन रीजन बोलते हो। जो बड़ी बड़ी बहा उससे बर्फ से ढकी हुई जो पहाड़ियां होती है ना बेटा, उन पर जो पेड़ उगे हुए होते हैं उनको एल्पाइन बोला जाता है, एल्पाइन, ठीक है। कॉनीफेरस कहाँ उगते हैं? ये भी ठंडे इलाकों में उगते हैं बेटा, ये भी ठंडे इलाकों में उगते हैं कोनीफेरस जो होते हैं, लेकिन ये ठंडे इलाकों की चोटियों पर उगते हैं, जैसे कि आप लोगों का हिमाचल हो गया वहां पर, ठीक है, पहाड़ियों पर। लवणोद्भिद क्या होते हैं? ये सोल्टी वाटर में उगते हैं बेटा, ठीक। और समुद्रभिद ये जो आप लोगों के होते हैं ये मिले जुले पानी के अंदर होते हैं, ठीक, हाइड्रोफिटिक जिसको आप लोग कई बार बोल देते हो, तो पानी वाले भी हो सकते हैं। आ जाओ इधर, नेक्स्ट, मृदा की संचय क्षमता बराबर होती है। जो मृदा होती है इसकी जो संचय क्षमता होती है वो किस क्या किस किसके बराबर होती है? मृदा जलधारिता प्लस गुरुत्वीय जल के, मृदा जलधारिता, मृदा जलधारिता जिसमें आर्द्रता जल आर्द्रता जल को निष्कासित कर दिया जाए, तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। मृदा की जो संचय क्षमता बराबर होती है वो किसके? मृदा जलधारिता जिसमें आर्द्रता जल को निष्कासित कर दिया जाए, यानी ह्यूमिड वाटर जो होता है उसको निकाल दो मिट्टी से, तो मिट्टी की जो कैपेसिटी है या स्टोरेज कैपेसिटी है वो किसके बराबर हो जाती है? मृदा जलधारिता जिसमें आर्द्रित जल को निष्कासित कर दिया जाए। तो ये सीधा सीधा क्वेश्चन आप लोगों को पूछा गया था, आपको पता होना चाहिए कि जो water soil water holding from which moisture water can be expel, यानी ऐसी मिट्टी जिससे आर्द्रता जो पानी है, आर्द्र पानी, नमी वाला पानी, वो निकाल दिया जाए, जो ड्राई वाटर, जो ड्राई सोइल बची उसी को बोलते हो आप लोग, ठीक है। ये सारी चीजें ना डायरेक्ट आपको पूछी जा सकती है, ठीक। चलो इधर आओ।
अब इधर देखो, वह जीव जो प्रकृति में नाइट्रोजन चक्र से सक्रिय रूप में भाग लेता है क्या कहलाता है? नाइट्रोजन साइकिल पढ़ाई थी बेटा, और नाइट्रोजन साइकिल करते हैं बैक्टीरिया। क्वेश्चन एकदम सिंपल लेवल का ही बनेगा, क्वेश्चन हार्ड नहीं बनेंगे, बट ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस के कलेक्शन है बेटा जो आपको संभावित एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो एग्जाम का लेवल अगर थोड़ा सा हार्ड रहा, लैंग्वेज अगर थोड़ी सी हार्ड रही, तो आप लोग पुटअप कर पाओगे क्वेश्चन। आज का उद्देश्य यही है क्लास का, और यहाँ से क्वेश्चंस आपके सिलेबस के इंक्लूड है, सारे सिलेबस के अंदर ही है, क्योंकि ये सब सिलेबस में दिया हुआ है आप लोगों को, आपको पता है आपके सिलेबस में है ये सारी चीजें। तो nitrogen cycle, carbon cycle, oxygen cycle, ये सब है आपके सिलेबस के अंदर। तो ये नाइट्रोजन साइकिल से ही रिलेटेड क्वेश्चन है बेटा आप लोगों को। और कितना सिंपल है कि भैया नाइट्रोजन चक्र करने वाले जो बैक्टीरिया है वही होते हैं जो नाइट्रोजन साइकिल को बनाए रखते हैं। जैसे कि आप लोगों को मैंने नाइट्रोसोमोनास बताया था, राइजोबियम बताया था, ये सब करे थे। तो सीधा सा क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन हार्ड नहीं है, लैंग्वेज हार्ड है, आपको पढ़ना है और इसीलिए लैंग्वेज की तैयारी ही कराई जा रही है बेसिकली। ये सोचो, जैव घटक क्या है बेटा बताओ, बायोलॉजिकल कंपोनेंट क्या क्या होते हैं, ध्यान से पढ़ना, बिल्कुल आपको पता है। मृदा के भौतिक घटक होते हैं जो जीवन को प्रभावित करते हैं, वायुमंडलीय घटक हैं जो जीवन को प्रभावित करते हैं, वह सभी जीवित जीव जो दूसरे जीवों को प्रभावित करते हैं। देखो ध्यान से सुनो, जैव घटक पूछ रहा है, जैव बायो बायोटिक कंपोनेंट पूछ रहा है बेटा, और मैंने आपको बताया था बायोटिक कंपोनेंट जो होते हैं वो हमेशा सजीव होंगे और एबायोटिक जो होते हैं वो हमेशा निर्जीव होंगे। तो वह सभी सजीवित जीव जो दूसरे जीवों को प्रभावित करते हैं वही तो हुए ना बायोटिक कंपोनेंट। अगर अजैविक पूछता तो मिट्टी, पानी, बरसात ये सब हो जाता। आपको बताया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। आ जाओ आगे। <clears throat> देखो कार्बन चक्र से आ गया। कार्बन चक्र का सही प्रक्रम निम्नलिखित में से कौन सा है बताओ। Which one of the following is correct process of carbon cycle. तो आपको पता है कि कोई भी साइकिल प्रकाश संश्लेषण से शुरू होती है, तो भैया ये कार्बन साइकिल भी प्रकाश संश्लेषण से शुरू होगी। तो कॉन्सेप्ट को पकड़ते चलो साथ के साथ। प्रकाश संश्लेषण होगा, उपभोक्ता होगा, अपघटन होंगे, अपघटक जो जीवाणु वगैरह होते हैं वो लाश को खाएंगे, उनके शरीर में कार्बोहाइड्रेट पहुंचेगा, फिर वो मिट्टी में मिला देंगे उन सारे पोषक पदार्थों को, मिट्टी में कार्बन पहुंच जाएगा। इस तरीके से फिर वो पौधों में जाएगा एटमॉस्फेयर के साथ, वायु के साथ, फोटोसिंथेसिस की क्रिया द्वारा, ये सब साइकिल चलती रहेगी। तो बिल्कुल बी, ठीक है, बिल्कुल बी आंसर सही हो जाएगा बेटा। आओ आगे, नवीन विकसित विज्ञान की कौन सी शाखा जैव विविधता के लिए खतरे की घंटी है? बताओ जल्दी पढ़ो। अच्छा, जो आप लोगों की बायोलॉजी है या जो आप लोगों की टेक्नोलॉजी है उसमें नई नई वो हो रही हैं खोजें, तो नई नई खोजों के साथ साथ खतरे में कौन है ये बताओ। Which branch of newly development science is a danger bell for biodiversity? तो बेटा जैव प्रौद्योगिकी जो है, बायोटेक्नोलॉजी जो है, इसमें आप लोग नए नए जीवों को, नए नए प्लांट को यूज कर रहे हो, तो खतरा है बेटा, ठीक है, जैव विविधता पर खतरा है, जीव मारे जा रहे हैं, ठीक है, तो बायोटेक्नोलॉजी के कारण ही ऐसा हो रहा है। नई खोजें तो हो रही हैं लेकिन जीवों को नुकसान हो रहा है, ठीक। आओ आगे पढ़ो, अब इधर देखो, अब इधर देखो, किस प्रकार की जैव विविधता का उपयोग प्रजनन कार्यों में किया जाता है? तो which type of biodiversity is used in breeding activity? तो बेटा बायोडाइवर्सिटी बनाने के लिए, जीवों में विविधता लाने के लिए आनुवांशिक विविधता का यूज किया जाता है, ठीक है, आनुवांशिक यानी जेनेटिक डाइवर्सिटी। आओ बेटा देखो, सीधी सीधी बात है, आपको झूठ बहकाने से कोई फायदा नहीं है बिल्कुल भी, है ना। आपको पता है कि एग्जाम का लेवल, क्वेश्चन मैं बता रही हूँ सिंपल ही आएंगे, और सिंपल क्वेश्चन आप सारे कर दोगे, क्योंकि जो भी मैंने क्लास में कराया है, जो भी मॉक टेस्ट में कराया है, सब आप कर लोगे अच्छे से। कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी हैं आपको एग्जाम में जो थोड़े टिपिकल आ सकते हैं, जो थोड़े से क्या हो सकते हैं, लैंग्वेज उनकी हार्ड हो सकती है। तो सिर्फ लैंग्वेज हार्ड है यहाँ पर भी, जो मैंने आपको प्रैक्टिस करा रही हूँ उस तरीके के क्वेश्चन, इनको जस्ट पढ़ना है आप लोगों को, दिमाग पर बर्डन नहीं लेना है कि ये क्वेश्चन टिपिकल लग रहे हैं या ये कुछ नहीं बेटा, सिर्फ पढ़ना है, एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है। आ सकते हैं का मतलब ये है कि एग्जाम में जब आपको पंद्रह क्वेश्चन आएंगे तो तीन या चार क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट लेवल ये भी होंगे, और वो यहीं से बनेंगे बेटा। तो जितने भी सिंपल हैं वो गारंटीड मैं कह रही हूँ आप करके आ सकते हो, बिल्कुल करके आ सकते हो। अब वो जो बाकी के तीन या चार तरीके के जो डिफिकल्ट क्वेश्चन बनेंगे वो आप लोगों को यहाँ से मिलेंगे बेटा, तो इसीलिए अच्छे से पढ़ लेना चीज़ों को, ठीक है, इसीलिए अच्छे से पढ़ लेना। आ जाओ आगे चलते हैं, अब चलते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। लवणोदित, लवणोदित जो होते हैं वन इस पत्तियों के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? जो होलोफिटिक प्लांट होते हैं बेटा, इनके बारे में याद रखना, ये सहजीवी पौधे नहीं होते, ठीक है, ऐसे पौधे सहजीवी होते हैं, ये स्टेटमेंट गलत है, पूछ रहा है सत्य नहीं है, ठीक है। अब देखो लवणोविधि होलोफिटिक प्लांट जो होते हैं, इन इस प्रकार के पौधों में श्वसन मूल पाई जाती है, सही बात है। ऐसे पौधों में जटायु अंकुरण पाया जाता है, बिल्कुल सही बात है। ऐसे पौधों में कायिकीय शुष्कता पाई जाती है, बिल्कुल सही बात है। तो ये तीनों स्टेटमेंट सही है होलोफिटिक के लिए, केवल गलत पूछ रहा है तो ऐसे पौधे सहजीवी नहीं होते बेटा, सिम्बायोटिक रिलेशन नहीं दिखाते। सिम्बायोटिक रिलेशन दिखाने वाले कौन होते हैं? जैसे कि आपके लाइकेन थे, पढ़ाया था आपको मैंने, शैवाल और कवक के साथ रहते हैं ये लाइकेन, शैवाल और कवक के साथ, ठीक है, तो ये सिम्बायोटिक नहीं हो सकते। आ जाओ आगे।
नाइट्रोजन विहीन मृदा में कैसे पौधे उगते हैं? बेटा ये 2015 में पूछा गया था आप लोगों का, आर्मी का ही क्वेश्चन है। नाइट्रोजन विहीन मृदा में कैसे पौधे उगते हैं? तो जहाँ की मिट्टी में नाइट्रोजन की मात्रा कम होती है वहां पर कीट भक्षी पौधे उगते हैं, जो कीटों को खाते हैं। जैसे आपका पिक्चर प्लांट होता है, जैसे आप लोगों का पिक्चर प्लांट है बेटा, ठीक है, नेफ्थनीज है, पिक्चर प्लांट हो गया, नेफ्थनीज हो गया, ये आप लोगों के क्या है, कीट भक्षी पौधे। तो मृदा जहाँ की मिट्टी में नाइट्रोजन नहीं होती ना, वहां पर कैसे पौधे उगते हैं? वहां पर उगते हैं इंसेक्टिवोरस प्लांट। आओ, पौधों की स्वस्थ वृद्धि के लिए सबसे अच्छी भूमि मिट्टी कौन सी होती है बताओ? The best land soil for the healthy growth of plant, तो ये होती है दोमट मिट्टी। पूछा जा सकता है कि किस प्रकार की मिट्टी पौधों की उपज के लिए सबसे अच्छी होती है, दोमट मिट्टी बेटा, ठीक है, दोमट, लोमी सॉइल। सिंपल क्वेश्चन है। आओ आगे देखो, एक पशु निम्नलिखित लक्षण प्रदर्शित कर रहा है। देखो आपके टॉपिक में एनिमल हस्बेंड्री भी दिया हुआ है बेटा। अब एनिमल हस्बेंड्री जो दिया हुआ है वहां से क्वेश्चन बहुत सिंपल से बनेंगे, जैसे कि ये बनेगा, आपको पूछ लेगा कि सिर झुका हुआ है और फ्लैग पर रखे हुए हैं, ठीक है, तापक्रम असामान्य है, पशु जमीन पर लेटा हुआ है, पशु चारा नहीं खा रहा है, तो बताओ पशु कौन सी बीमारी से ग्रस्त है। तो ये कुछ बीमारियां हैं, मैं लास्ट में एक चार्ट भी दूंगी आप लोगों को जो जान उनसे जंतुओं के अंदर बीमारियां होती है एनिमल्स के अंदर। तो बेटा याद रखना उसको मिल्की मिल्क फीवर हो गया है। फिर अगर कहीं ऐसा क्वेश्चन फंस जाए आप लोगों को कि भैया एक जानवर है जिसका सर झुका हुआ है, उसका टेम्परेचर अब नॉर्मल आ रहा है, जमीन पर लेटा हुआ है पशु, चारा भी नहीं खा रहा है, तो मिल्क फीवर उसको फिर बीमारी हो गई है। तो देख लेना थोड़ा सा क्वेश्चन, देख कर जाना, ठीक है। आ जाओ आगे। अब ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि एक संकर गाय के दूध में कितने प्रतिशत वसा होती है। बेटा एक हाइब्रिड काव है, जो कि हाइब्रिड जानते हो, जो अलग अलग प्रजातियों से बनाई गई है, जैसे कि कुछ जीन उसमें एक भैंस के ले लिए, कुछ जीन उसमें दूसरी काव के ले लिए, तब वो करके बनाई गई है हाइब्रिड, या काव काव से बनाई गई है दूसरी प्रजातियों से। तो संकर गाय जो होती है इनके अंदर जो वसा है वो कितने प्रतिशत है, तो याद रखना 4.5 के आसपास होती है। ये भी आपको एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन था एनिमल हस्बेंड्री से, ठीक है। आओ एक या दो क्वेश्चन मिलेगा बेटा ऐसा। आओ आगे, ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है बता दो। तो बेटा ऑपरेशन फ्लड जो है दूध विकास से संबंधित है, दूध विकास, ठीक है, मिल्क डेवलपमेंट, दूध विकास से संबंधित होता है ऑपरेशन फ्लड जो है, ठीक।
हाँ जी, तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन भी आएंगे। अब ये क्वेश्चन आपको करने क्या है, देखो ऐसे क्वेश्चंस के लिए बिल्कुल परेशान मत होना, जस्ट इन क्वेश्चंस को एक बार देखकर जाना, सिर्फ इतना करना है आपको, ठीक है। आओ आगे, इन क्वेश्चंस को एक बार देखकर जाना, बाकी पेपर सिंपल आएगा, घबराना नहीं, डरना नहीं, बोल रही हूँ जो कराया है करके जाना, ठीक है। आ जाओ, महत्वपूर्ण प्रश्न है, अब वन लाइनर कुछ देखो कैसे आपको ये क्वेश्चंस भी एग्जाम में पूछे गए हैं। तंबाकू में मनुष्य को हानि पहुंचाने वाला पदार्थ कौन सा है? सभी को पता है भैया, तंबाकू खाते हैं तो उसमें क्या होता है, निकोटीन होता है, ठीक है। तो निकोटीन क्या है, हानि पहुंचाने वाला पोषक मतलब एक पदार्थ है, जो कि आप लोगों को लंग कैंसर भी कर सकता है, या आपके फेफड़ों में टार, टार नामक एक पदार्थ जम जाता है जिससे आपके फेफड़े ब्लॉक हो जाते हैं, ऑक्सीजन नहीं पहुंचती फेफड़ों में वो। अब देखो उड़ने वाला स्तनधारी कौन सा है बता दो, कितना सिंपल है, चमगादड़, बैट, ठीक है। Which of the harmful plant in tobacco, tobacco में हार्मफुल जो भी सब्सटेंस है वो क्या होता है, निकोटीन होता है। और फ्लाइंग is a mammal, यानी कि फ्लाइंग मैमल कौन सा है, उड़ने वाला स्तनधारी। बेटा चमगादड़ कोई पक्षी नहीं है, ये स्तनधारी होता है, ठीक। आओ आगे, क्योंकि ये बच्चों को जन्म देता है, ये चाइल्ड प्रोड्यूस करता है, ये बच्चों को जन्म देता है, अंडे नहीं देता, और इसके पास स्तन ग्रंथियां भी होती हैं, इसीलिए मैमल है। आओ आगे, वन्य जीवों के कल्याण के लिए आरक्षित क्षेत्र क्या कहलाता है? जहां पर हम लोग वन्य जीवों को सुरक्षित करके रखते हैं उस स्थान को क्या कहते हैं? तो वो है बेटा राष्ट्रीय उद्यान, national park. Reserve area for the welfare of wild animal is called national park, ठीक है। आओ, मानव शरीर में मांसपेशियों की कुल संख्या कितनी होती है? तो ह्यूमन मसल्स की बात कर रहे हैं बेटा, हमारे शरीर में जो मांसपेशियों की संख्या है 639 होती है, या कई बार ऑप्शन आपको 700 भी दे सकता है, तो दोनों में से कोई एक ऑप्शन आपको मिलेगा। अगर 639 है तो बिल्कुल यही करना है, एग्जैक्ट इतनी है बेटा 639, बट कई बुक्स में या कई बार एग्जाम में आपको 700 ऑप्शन भी दे देता है, तो दोनों में से कोई एक मिलेगा बेटा आपको, ठीक है। चलो आप देखो आगे, पेशी में संकुचनशील प्रोटीन होते हैं। आपकी जो पेशियां हैं, मसल्स हैं, आपकी मसल्स कॉन्ट्रैक्शन करती रहती हैं, तो इनमें संकुचनशील प्रोटीन कौन कौन से होते हैं? तो बेटा एक्टिन और मायोसिन, ये बात भी याद रखना। Muscles contain contractile protein actin and myosin. जब हम ठंडे या डरे होते हैं तो त्वचा की कौन सी मांसपेशियां हमारी त्वचा पर बालों को सीधा खड़ा रखने के लिए सिकुड़ जाती हैं? जैसे अब कई बच्चे डर गए होंगे, है ना, अरे ऐसे क्वेश्चन, तो मैंने बोला डरना तो नहीं है। कई बार रोंगटे खड़े हो जाते हैं, सामने शेर आ गया, आपके रोंगटे खड़े हो गए। तो ये जो रोंगटे खड़े हो रहे हैं ना आप लोगों के, ये कौन सी कोशिकाओं के कारण हो रहे हैं, कौन सी पेशियों के कारण हो रहे हैं? तो अरेक्टर पीली, इनको बोलते हैं अरेक्टर पीली। अब देखो कैसे याद करोगे, ऐसे याद कर लेना कि जब हमारे सामने शेर आ जाता है तो हम डर से लाल पीले हो जाते हैं।
डर से लाल पीले का मतलब तो तुम समझ रहे हो ना, तो याद रखना एरेक्टर पीली, पीली जिसके पीछे आएगा वही मांसपेशियां आप लोगों को डर का एहसास कराती, ठीक है। आओ तो ये बात भी याद रखना। रोगी की जैविक मृत्यु का अर्थ है उसके ऊतकों की मृत्यु। जब किसी की मृत्यु हो जाती है बेटा, यानी बायोलॉजिकली डॉक्टर्स बोल देते हैं कि ये मर गया है, तो उस उस अर्थ का या उस बात का मतलब क्या है? तो उस बात का मतलब होता है कि उसके ऊतकों की मृत्यु, यानी उसके जो दिमाग है, ब्रेन है, उसके ऊतक मर गए हैं। तो कौन से ऊतक जब आपके शरीर के मर जाएंगे तो आपको डेड घोषित कर दिया जाएगा, ब्रेन टिश्यू, ठीक है। तो याद रखना, दिमाग के ऊतक जब मर गए तो समझो रोगी भी जैविक रूप से मृत घोषित कर दिया है, ठीक है। गले में छल्ले उपस्थित होते हैं, जो गले में आपकी जो ट्रैकिया है, श्वसन नली, आपकी जो श्वसन नली है बेटा, उसमें छल्ले होते हैं ट्रैकिया में। ट्रैकिया में क्या होते हैं बेटा? छल्ले। जैसे कि आपकी श्वसन नली है, इस तरीके से इसमें कुछ छल्ले होते हैं ऐसे ऐसे। तो ये छल्ले किसके बने होते हैं ये आपको पूछ लिया है, तो आप बता दोगे कार्टिलेज के बने होते हैं, ठीक है। चलो वही पूछ रहा है, rings are present in the neck of cartilage means biological death of the patient, tissue death यानी ब्रेन, ब्रेन के टिश्यू मर जाते हैं, ठीक है। अब देखो आगे, श्वसन नली के गिरने से क्या रोकता है? श्वसन नली को गिरने से कौन रोकता है ये आपको पूछ रहा है। What prevent the collapse of the respiratory tract. जो आपकी श्वसन नली है, मैंने बोला ऐसे सीधी खड़ी रहती है, तो ये गिरती नहीं है, मतलब ये फ्लेक्सिबल है तो एकदम सीधी खड़ी रहती है, एकदम से लंबी ट्यूब है तो ये गिरती नहीं है, किसके कारण? तो आप लोग बता दोगे कार्टिलेजिनस डिस्क के कारण, या जिसको आप लोग अभी अभी रिंग्स का नाम दे रहे थे, अभी अभी पढ़ाया था ना रिंग्स, कार्टिलेज की जो रिंग्स थी, तो ये छल्ले जो थे ना ये सीधा खड़ा रखने में हेल्प करते हैं आपकी श्वास नली को, ठीक है। अब देखो छोटा मस्तिष्क किसे कहते हैं? आपके ब्रेन का सबसे छोटा मस्तिष्क या आपकी बॉडी का छोटा मस्तिष्क किसको कहते हैं? अनुमस्तिष्क। ये आपके मस्तिष्क का कौन सा भाग है बेटा? पश्चिम मस्तिष्क का भाग है। ये पश्चिम मस्तिष्क का भाग है और आपकी बॉडी का बैलेंस बनाता है। क्या करता है ये? संतुलन बनाता है, हमारे शरीर का संतुलन बनाता है। प्लस अल्कोहल से यही प्रभावित होता है, अल्कोहल कंजप्शन से यही प्रभावित होता है, शराब के सेवन से भी यही प्रभावित होगा अनुमस्तिष्क, तो इसी को बोलते हैं छोटा मस्तिष्क, ठीक है। आ जाओ। अच्छा, मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग आपको पूछ ले कल के एग्जाम में, आप बता दोगे सेरिब्रम। क्या है बेटा? सेरिब्रम। जिसको आप लोग क्या बोल देते हो? पश, जिसको आप लोग सेरिब्रम या मस्तिष्क का सबसे आगे वाला हिस्सा है ये, ठीक है, अग्रभाग है, अग्रभाग का भाग है मस्तिष्क का। चलो आओ, आगे देखो, पैरामीशियम में भोजन किस गति द्वारा पहुंचता है, जो पूरे शरीर को ढके रहते हैं? तो बेटा जो पैरामीशियम होता है ना, ऐसे इसमें जो आप लोगों का भोजन पहुंचता है वो सीलिया के द्वारा पहुंचता है। ऐसे ऐसे छोटे छोटे हेयर, बाल जैसी संरचनाएं होती हैं, इनके द्वारा ही भोजन पहुंचता है पैरामीशियम। तो सीलिया याद रखना, ठीक है। चलो, कंधे की त्रिकोणीय मांसपेशियां हैं, तो कंधे की जो त्रिकोणीय मांसपेशियां उनको डेल्टोइड्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डेल्टोइड्स। ये बात भी याद रखना, कंधे के अंदर जो त्रिकोणीय मांसपेशियां हैं उनको डेल्टोइड्स, डेल्टोइड्स बोलते हैं। आ जाओ नेक्स्ट, यूस्टेशियन नलिका कहाँ उपस्थित होती है? तो बेटा यूस्टेशियन नलिका कान में होती है। रिवाइज करके जाएंगे इस क्वेश्चन को, ठीक। कान के पर्दे में दबाव को संतुलित कौन करता है? तो यही करती है बेटा यूस्टेशियन नलिका, ठीक है। इसको कंबुकर्णी नलिका भी बोलते हैं हिंदी में। तो ये जो यूस्टेशियन नलिका है ये कान के पर्दे में दबाव को संतुलित करती है। कान का पर्दा ज्यादा दबाव से फट सकता है, तो उसको दबाव, उस दबाव को या उस प्रेशर को जो संतुलित करने का काम करती है वो यूस्टेशियन नलिका ही करती है, ठीक। तो ये दो क्वेश्चन कान से आपके याद करके जाना, यही क्वेश्चंस हैं जो कान से बनेंगे अगर बने तो, ठीक है। आओ, म्यूकोसा, सब म्यूकोसा, मस्कुलरिस और एडेवेक्टिटिया दीवार की चार परतें हैं, बताओ ये कहाँ होती हैं? तो बेटा म्यूकोसा, सब म्यूकोसा, मस्कुलरिस ये आपके पेट में होती हैं, पेट में यानी गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल के अंदर, ठीक है। आपके पेट से लेकर आपकी आंत्र तक फैली होती हैं ये जो चार परतें होती हैं, ठीक। तो ये भी पूछ सकता है आप लोगों को, एक हटके क्वेश्चन है, डाइजेस्टिव सिस्टम पूरा कराया है, लेकिन अगर एक अलग तरीके का क्वेश्चन बना तो इसको याद रखना, ठीक। अब पूछ रहा है चिकनी मांसपेशियां कहाँ होती हैं? तो चिकनी मांसपेशियां भी आपके पेट में होती हैं बेटा, स्टमक में होती हैं, स्मूथ मसल्स या चिकनी मांसपेशियां, ठीक। चलो पढ़ते जाओ, देखते जाओ। बहुकेंद्रित पेशी ऊतक है, देखो ऊतक बहुत अच्छे से कराए हैं, एक बार फिर से याद दिला रही हूँ। जिन बच्चों का टिश्यू वाला टॉपिक रह गया है, रिवाइज नहीं करा, जाकर अभी क्लास के बाद रिवाइज कर लेना, टिश्यू से क्वेश्चन बन सकता है बेटा। तो बहुकेंद्रित पेशी ऊतक कहाँ पाए जाते हैं? कंकाल पेशी ऊतक के अंदर बेटा। स्केलेटल मसल्स टिश्यू जो होते हैं ये बहुकेंद्रित पेशी ऊतक होते हैं। सबसे लंबी पेशी कौन सी है? सार्टोरियस होती है, ठीक है। सबसे लंबी पेशी कौन सी है बेटा? सार्टोरियस, सार्टोरियस। सीधे सीधे क्वेश्चन मिलेंगे, बस पढ़ना है आप लोगों को। यहाँ पर एक और नाम याद रखना, ग्लूटस मैक्सिमस। ग्लूटस मैक्सिमस भी ऑप्शन में दिया हुआ हो सकता है, तो या तो सार्टोरियस दिया हुआ होगा या ग्लूटस मैक्सिमस दिया होगा, जब सबसे लंबी या सबसे बड़ी पेशी आपको पूछेगा, ठीक।
आओ एक इधर आ जाओ। अब एक जीवित शरीर के भीतर कोशिका या ऊतक की मृत्यु को क्या कहते हैं? जब एक जीवित शरीर में कोई कोशिका डेड हो जाती है, कोई टिश्यू मर जाता है, तो उसको नेक्रोसिस कहते हैं। उस कंडीशन को क्या कहते हैं? नेक्रोसिस। अच्छा क्वेश्चन है, याद कर लेना। पेशी का अध्ययन क्या कहलाता है? आपको पता है मायोलॉजी। पेशी का अध्ययन क्या होता है बेटा? मायोलॉजी होता है, ठीक है। आओ आगे आते हैं। मैं आपको कुछ ऐसे चार्ट दे रही हूँ जो पशुओं में कवक जनित रोगों से कवक करते हैं, मतलब कवक जनित रोग मैंने आपको हमारे अंदर पढ़ा दिए हैं। अब कुछ पशुओं के अंदर और पूछ लेगा आप लोगों को। जैसे यहाँ पर आपको एस्परजिलस दिया हुआ है। एस्परजिलस डिजीज जो होती है किसके कारण होती है? कवक के कारण। आपको पता है एस्परजिलस फ्यूमिगेटस मनुष्यों में दमा रोग करता है, अस्थमा। अस्थमा आपको कराया था मैंने, ठीक है। मनुष्यों में कौन सा रोग करता है? अस्थमा मानव के अंदर। लेकिन पशुओं में पूछ ले तो ये क्या करता है? एस्परजिलस फ्यूमिगेटस वही फंगस है जो हमारे अंदर क्या करता है बेटा? अस्थमा रोग करता है। तो यहाँ पर याद रखना पशुओं के अंदर क्या है? फुफ्फुस ऋणकता एवं गर्भपात, यानी कई बार पशुओं के अंदर भी सांस लेने में दिक्कत हो जाती है और गर्भपात हो जाता है, उनके कारण, उसका कारण यही बनता है बेटा। तो इसके ना स्क्रीनशॉट लेते चलना आप लोग, ठीक है, ज्यादा नहीं है। हिस्टोप्लाज्मता आपको पूछ लेगा, या हिस्टोप्लाज्मोसिस जो होती है, हिस्टोप्लाज्मा कैप्सुलेटम, ये भी एक कवक का ही नाम है। ये क्या काम कर रहा है? ये सार्वदेहिक काया स्थानीय लक्षण, यानी कि इतना याद रखना कि ये कुछ कवक के नाम, ये बीमारियों के नाम दिए हुए हैं आप लोगों को, और ये कवक के नाम दिए हुए हैं, सिर्फ इन पर नजर डालनी है आप लोगों को। ये तीन बीमारियां ऐसी हैं जो आप लोगों को पढ़ लेनी है। एक बार फिर से दिखा रही हूँ, देखो। एस्परजिलस हमारे अंदर तो रोग करता ही करता है, पूछ लेगा ये और किसमें बीमारी करता है, तो बेटा पशुओं में भी करता है। कौन सी बीमारी करेगा? फुफ्फुस ऋणकता एवं गर्भपात, सिर्फ ये पूछ लेगा। तो याद कर लोगे कि एस्परजिलस फ्यूमिगेटस पशुओं में कौन सी बीमारी कर रहा है? फुफ्फुस ऋणकता एवं गर्भपात। और दूसरा आप लोगों को क्या याद करना है बेटा, दूसरा ये ये दो बीमारी और याद कर लेना, हिस्टोप्लाज्मता या जिसको हिस्टोप्लाज्मोलिसिस बोलते हो, ये भी क्या है, एक बीमारी का नाम। कौन करता है? हिस्टोप्लाज्मा कैप्सुलेटम, कवक का नाम है बेटा ये। तो और पूछ लेगा दूसरा क्रेप्टोकोकस था क्या, कौन करता है, तो क्रेप्टोकोकसिस, ये क्रेप्टोकोकस नियोफॉर्मेंस नियोफॉर्मेंस करता है, ये भी एक कवक का नाम है। तो मोस्टली जो बीमारी का नाम है ना वही कवक कवक का नाम है। तो ये कवक कुछ ऐसे हैं जो बीमारियां करते हैं किसके अंदर बेटा, आ, आपके जानवरों के अंदर, ठीक है। चलो तो इतनी बीमारी आपको पूछ लेगा। अच्छा, एक क्वेश्चन संतुलित आहार की डेफिनेशन पर भी बन जाता है कि संतुलित आहार किसको कहते हैं बेटा। संतुलित आहार आपको पता है ना, बैलेंस डाइट क्या होती है, देखो सुन लो, वह भोजन जिसमें शरीर की वृद्धि एवं स्वस्थ रहने के लिए आवश्यक सभी पोषक पदार्थ एवं तत्व निहित अनुपात में उपस्थित हो, संतुलित आहार कहलाता है। ठीक है, प्रत्येक मनुष्य के लिए उसकी आयु, वातावरण एवं उसके कार्यों की प्रकृति के अनुसार संतुलित भोजन के पदार्थ और तत्वों की मात्रा अलग-अलग होती है। आपको पता है बेटा कि कोई बच्चा है तो उसकी डाइट चार्ट अलग होगी, कोई बड़ा है उसकी डाइट चार्ट अलग होगी। ठीक है, समझ में आई बात? तो सबका डाइट चार्ट अलग-अलग होता है। यहाँ से ना स्टेटमेंट बन के आ सकते हैं। अब देखो, सामान्यतः एक सामान्य कार्य करने वाले औसत युवा मनुष्य को 300 से 3500 कैलोरी ऊर्जा उत्पन्न करने लायक भोजन की आवश्यकता होती है। अब यही पूछ लेगा आपको एग्जाम में कि एक सामान्य कार्य करने वाले युवा को कितनी कैलोरी आवश्यकता, कितनी कैलोरी की आवश्यकता होती है, तो 300 से 3500 बता दोगे। ठीक है, समझ में आ गई बात? चलो आगे आओ। अब पूछ लेगा कि यह ऊर्जा प्राप्त करने के लिए भोजन में लगभग 90 ग्राम प्रोटीन, पूछ लेगा एक वयस्क मनुष्य को कार्य करने के लिए कितने ग्राम प्रोटीन की जरूरत होगी, तो 90 ग्राम। ठीक है, 400 से 500 ग्राम कार्बोहाइड्रेट, कितना कार्बोहाइड्रेट चाहिए? 400 से 500 ग्राम, ये भी पूछ सकता है। 50 से 70 ग्राम वसा, फैट कितना चाहिए ये भी पूछ लेगा, 50 से 70 ग्राम, तथा अन्य आवश्यक तत्वों का होना आवश्यक। तो बैलेंस डाइट से ना ऐसे पूछ सकता है आपको कि एक सामान्य वयस्क मनुष्य को कितना कितना कार्बोहाइड्रेट, कितना फैट, कितनी प्रोटीन की आवश्यकता होती है। <coughs> तो इसको अच्छे से पढ़ लेना। <coughs> ये स्टेटमेंट है, ठीक है, समझ में आई? हाँ, फर्स्ट एड में क्या पढ़ना है? फर्स्ट एड में मैंने आपको जो PDF प्रोवाइड करी थी उसके अंदर, यानी इस PDF में पूरा फर्स्ट एड का कंटेंट दिया हुआ है। तो फर्स्ट एड में आपको पट्टी कैसे बांधते हैं, या रोगी को चोट लग जाती है तो प्राथमिक उपचार क्या-क्या होने चाहिए, यानी वो पूरी फर्स्ट एड की PDF है जो मैंने आपको दी थी। उसको सिर्फ आपको रिवाइज करना है बेटा, उसको सिर्फ आपको क्या करना है, एक झलक एक बार पढ़ना है अच्छे से। वैसे तो बच्चों ने पढ़ ली होगी, जिन्होंने नहीं पढ़ रही मैं एक बार बता देती हूँ कि एप्लीकेशन पर मैंने आपको एक PDF डलवाई थी फर्स्ट एड की, उसको पूरी को पढ़ लेना बेटा, क्योंकि प्राथमिक उपचार आपके सिलेबस में दिए हुए हैं, आपको पढ़ने हैं, ठीक है। अब आओ ध्यान से, अब ना मैं कुछ इंपॉर्टेंट ऐसे क्वेश्चंस आप लोगों को बताती हूँ जो कि आप लोगों को एग्जाम के अंदर पूछे गए हैं। देखो <clears throat> आ जाओ, मैं यहाँ पे लिखती चल रही हूँ चीज़ों को और आप लोगों को बताती चल रही हूँ। देखो कुछ क्वेश्चन है जैसे आप लोगों को पूछ लेगा इंक्यूबेशन पीरियड, यानी कि कौन सी बीमारी का इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है, यानी कोई बीमारी कितने टाइम के अंदर क्या करती है बेटा, फैलना शुरू होती है। <clears throat> तो देखो इधर लिखा हुआ है आप लोगों का क्या, बीमारी का नाम, डिजीज का स्क्रीनशॉट ले लेना बच्चों।
ये डिजीजेस लिखी हुई हैं, रोग। <clears throat> इधर लिखा हुआ इंक्यूबेशन पीरियड, यानी कि कोई बीमारी कितने दिन तक अपने लक्षण दिखाना शुरू करेगी। जैसे सबसे पहले कॉमन कोल्ड, जो साधारण जुकाम होता है ना आप लोगों को, वो कितने से कितने दिन में उसके लक्षण दिखना शुरू होते हैं। साधारण जुकाम जो होगा बेटा, के जो लक्षण है एक से दो दिन में आपको दिखना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। फिर है बेटा डेंगू। डेंगू के जो लक्षण है, जो आपको डेंगू हुआ है उसके जो लक्षण है पाँच से आठ दिन में आपको दिखना शुरू हो जाएंगे। धीरे धीरे कमजोरी आएगी, फिर बुखार चढ़ेगा, फिर उल्टी होनी शुरू हो जाएगी, फिर प्लेटलेट्स कम हो जाएंगी। तो ये पूरा इंक्यूबेशन पीरियड पाँच से आठ दिन तक चलेगा, ठीक है। पोलियो का जो वायरस है इसके भी लक्षण आपको पाँच से बीस दिन के अंदर दिखेंगे बेटा, ठीक। स्मॉल पॉक्स का पूछा गया है एग्जाम में, स्मॉल पॉक्स पूछा गया है बेटा, तो बारह से चौदह दिन का इंक्यूबेशन पीरियड होगा। अब एक दो नंबर की वेरिएशन एग्जाम में मिल सकती है, तो इसके आसपास की वैल्यू ही आपको करनी है बेटा। एक दो नंबर की वेरिएशन मैं पहले बता रही हूँ मिल सकती है। अभी तुम कहने लगो कि मैडम वहां तो हमें पंद्रह दिया हुआ था स्मॉल पॉक्स का, तो बेटा पंद्रह मिल सकता है, एक दो नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। चिकन पॉक्स पूछ ले, छोटी माता, तो बेटा याद रखना तेरह से सात, ये उल्टा हो गया, सात से तेरह करना है इसको, ठीक है। सात से तेरह दिन के अंदर ये क्या कर देता है, इसका इंक्यूबेशन पीरियड होगा। चलो रुबेला जो होती है बेटा, रुबेला जिसको आप लोग खसरा भी बोलते हो, खसरा सोलह से बीस दिन इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है, ठीक। फिर पूछ ले रैबीज, रैबीज जो आपके बॉडी के अंदर रैबीज का वायरस चला गया है तो लक्षण दिखाने में तीस से सौ दिन लग सकते हैं, एकदम से भी लक्षण आ सकते हैं और सौ दिन के अंदर भी लक्षण आ सकते हैं। तो इसका इंक्यूबेशन पीरियड तीस से सौ दिन होता है बेटा। कोविड नाइन्टीन आपको पता है कोविड तो फैला ही था, तीन से चौदह दिन के अंदर इसका इसके लक्षण दिखने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। PDF कहाँ है बेटा? PDF एप्लीकेशन पर सबसे लास्ट में है, सबसे लास्ट में है एप्लीकेशन पर, जो सबसे लास्ट क्लास हुई थी उसी के अंदर है PDF, ठीक है। आ जाओ, ठीक, आप इधर आ जाओ। आप इन्फ्लुएंजा का इंक्यूबेशन पीरियड पूछ ले तो ये भी फ्लू की तरह ही होता है, कॉमन कोल्ड की तरह, जिसमें मैंने बताया था जुकाम, सर दर्द, बदन बदन दर्द होता है, तो यही है इन्फ्लुएंजा, एक से तीन दिन में दिखना शुरू हो जाएगा लक्षण। डिफ्थीरिया का पूछ ले बेटा, दो से छः दिन में दिखना शुरू हो जाएगा। और मम्स जिसको आप लोग कनफेड़ा बोलते हो, कनफेड़ा, ये भी पूछा गया है एग्जाम में, कनफेड़ा, ठीक है, दो से तीन वीक, हफ्ते है बेटा, हफ्ते, दो से तीन हफ्ते, ये इसका क्या होगा कनफेड़ा का, मम्स का, इसमें आपका ऐसे ये मुंह पूरा नीचे की तरफ सूज जाता है, स्वेलिंग आ जाती है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, इंपॉर्टेंट इंक्यूबेशन पीरियड है ये, ये बीमारी के लक्षण दिखने वाले जो अवधि है उसके ही आपके सामने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट स्क्रीनशॉट इसको बनाकर रखना अपने पास, ठीक है। चलो आओ, आगे बढ़ते हैं बेटा, ठीक है। अब इधर देखो, अब पढ़ लो जिनका भी एग्जाम है कल, सीरियस होकर, आपस में बातों में मत लगो। अब कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो आपको कई बार आर्मी के अंदर पूछे गए हैं, ठीक है, आर्मी में नर्सिंग से रिलेटेड जितने भी एग्जाम हुए हैं उनमें पूछे गए हैं। जैसे कि मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि आपको पूछा गया था कि बीसीजी की जो वैक्सीनेशन है वो किस तरीके से दी जाती है, तो लिख लेना, मैं लिखवा रही हूँ यहाँ। बीसीजी, बीसीजी वैक्सीनेशन जो है किस माध्यम से दी जाती है, किस माध्यम से दी जाती है, ठीक है। ये एग्जाम का ही क्वेश्चन था बेटा कि बीसीजी की वैक्सीनेशन बच्चों को किस माध्यम से दी जाती है। तो बेटा आपको पता है बीसीजी की जो वैक्सीनेशन होती है वो किससे बचाव के लिए दी जाती है, टीबी से बचाव के लिए, ट्यूबरक्लोसिस। तो ये दी जाती है इंटर इंट्राडर्मली, ठीक है, लिख लेना, लिखवाऊंगी अभी, इंट्राडर्मली। इंट्राडर्मली यानी कि अंतःत्वचीय या अंतःत्वचीय दी जाती है ये, यानी कि इंजेक्शन के तौर पर लगाया जाता है और इंजेक्शन जो होता है वो आपको अंदर की तरफ डाला जाता है स्किन में। तो ऐसे भी क्वेश्चन आएंगे कि बीसीजी का जो वैक्सीनेशन है वो किस माध्यम से दी जाती है, दवाई के रूप में दी जाती है, त्वचा में इंटरडर्मली यानी अंतःत्वचा माध्यम से दी जाती है, आपको मुंह से पिलाई जाती है, या ऐसे करके ऑप्शन बना के देगा। तो वैक्सीनेशन जो है बीसीजी की वो आपको दी जाती है इंट्राडर्मली बेटा, ठीक है। आओ आगे आप लोगों को पूछ लेगा कि जो पोलियो होता है, पोलियो जो रोग फैलता है इसका आ, मतलब in polio transmission easy block can be applied by acting on, यानी पोलियो को फैलने से कैसे रोका जा सकता है, ठीक है। पोलियो संक्रमण को, पोलियो संक्रमण को कैसे रोका जा सकता है, ठीक है, कैसे रोका जा सकता है, ये क्वेश्चन था कि पोलियो संक्रमण को कैसे रोका जा सकता है। तो बेटा इसका जो सही आंसर था आप लिख लेना ऑन एक्टिंग बाय फीसस, ठीक है, या फीकल ओरल, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आप लोगों को हिंदी में लिख लेना है कि जो फीकल ओरल, फीकल ओरल क्या होता है बेटा, जो मल होता है, ठीक है, मल को मुख में जाने से रोकने पर, ठीक है, जाने से रोकने पर। देखो होता क्या है, जो ये पोलियो का वायरस है ना, ये मैंने आपको बताया था गंदे पानी में रहता है, गंदे पानी में। अब छोटे बच्चों को ज़्यादा होती थी ये बीमारी पोलियो, अब गंदा पानी जो होता था वो कैसे होता था या बच्चों के अंदर ये वायरस कैसे जाता था? तो बच्चे क्या करते थे, खेलते रहते थे। पहले होता क्या था कि शौच करने के लिए खेतों में जाया जाता था या छोटे बच्चों को घरों में ही शौच कराया जाता था। तो जो शौच के अंदर जो हानिकारक बैक्टीरिया या वायरसेस है और मिट्टी के अंदर जो वायरसेस है, बच्चे उस मिट्टी में खेलते थे तो बच्चों के हाथ में वो मिट्टियाँ लग जाती थी नखूनों में, बच्चे मुंह में डालते थे तो बच्चों के नखूनों के द्वारा वो वायरसेस उनके मुंह में चले जाते थे। कई बार वही वायरसेस पानी के अंदर भी होते थे, गंदा पानी कई बार बच्चे पीते थे। तो <clears throat> पोलियो को सबसे बढ़िया रोकने का जो उपाय था वो ये था कि मल को मुख में जाने से रोकना। अब इस मल को मक्खी मच्छर ये भी मुख मुख के अंदर ले जाते थे, क्योंकि खाने को खाने के मल पर पहले मक्खी बैठी, वही मक्खी फिर खाने की चीज़ों पर बैठी, वही खाना आपने शिशु को खिला दिया बच्चे को, तो उसके अंदर वायरस पहुंच गया। तो सबसे पहले मल को कंट्रोल करना था बेटा। जब तो आपके जो मोदी जी हैं इन्होंने खेतों में जो शौच करना था उसको बंद कर दिया और पोलियो जो है वो भी अब इंडिया से क्या हो चुका है, विमुक्त हो चुका है। ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आएंगे आप लोगों के, ठीक है, ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आएंगे एग्जाम में जिनको आपको खुद करना है। आ जाओ आगे। अब देखो और क्वेश्चन क्या पूछ सक, पूछा गया था आप लोगों का कि <clears throat> ORS का जो घोल होता है, ओआरएस का घोल, ओआरएस घोल किस किस परिस्थिति में दिया जाता है, किस परिस्थिति में दिया जाता है, ओआरएस का घोल है किस परिस्थिति में दिया जाता है, ये क्वेश्चन था आपका बेटा। तो आपको पता है ओआरएस का घोल किसको देते हैं बेटा, तो इसमें आप लोग लिख दोगे डिहाइड्रेशन, यानी कि डिहाइड्रेशन को रोकने के लिए, डिहाइड्रेशन निर्जलीकरण को रोकने के लिए बेटा, ठीक है, निर्जलीकरण बताया था ना जब हैजा कराया था, निर्जलीकरण को रोकने के लिए क्या दिया जाता है, निर्जलीकरण को रोकने के लिए ओआरएस का घोल दिया जाता है। ऐसे क्वेश्चंस भी आएंगे आप लोगों को एग्जाम में, ठीक है। ओआरएस का घोल क्यों देते हो, निर्जलीकरण को रोकने के लिए, डिहाइड्रेशन को रोकने के लिए। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आप लोगों को पूछे थे, <clears throat> जैसे आप लोगों को एग्जाम में पूछ लिया गया था कि नुकीले उपकरणों को किस प्रकार भी संक्रमित किया जाता है। आ जाओ, ये फर्स्ट एड से ही क्वेश्चन है जो मैं आपको बता रही हूँ। नुकीले उपकरण जो होते हैं बेटा, नुकीले उपकरणों को, नुकीले उपकरणों को किस प्रकार, किस प्रकार विसंक्रमित किया जाता है, विसंक्रमित किया जाता है, बता दो जल्दी से, किया जाता है। तो बेटा जो आप लोगों के सर्जरी वगैरह में जो नुकीले उपकरण यूज होते हैं उनको कैसे विसंक्रमित करोगे, उनको कैसे आप लोग स्टेलाइज करोगे, तो बेटा आप लोग बता दोगे उबाल कर।
है ना, उबाल कर उनको साफ किया जाता है, उबालकर या गर्म भाप द्वारा, गर्म भाप द्वारा। तो बेटा बॉइलिंग करके, या तो बॉइलिंग कर लीजिए या फिर स्टीम यानी कि जो गर्म भाप है उस पर उनको रख दीजिए, तो वो क्या हो जाएंगे, स्टेरिलाइज हो जाएंगे, बैक्टीरिया वायरस से फ्री हो जाएंगे। आ जाओ आगे। अब वैसे ही और भी क्वेश्चन आप लोगों को पूछे गए थे, आप लोगों को ऑप्शन में दिया हुआ था कि जो कैरेटोमलेशिया है, देखो एक और बीमारी दी हुई थी आप लोगों को, कैरेटोमलेशिया। कैरेटोमलेशिया जो है इस इज एसोसिएटेड विद, कैरेटोमलेशिया किससे संबंधित है, किससे संबंधित है, ये क्वेश्चन भी आप लोगों को दिया था, बता दो जल्दी से, कैरेटोमलेशिया किससे संबंधित है? आपको पता है कैरेटोमलेशिया का संबंध आंख से होता है बेटा, आंख से है, ठीक है, आपकी आंखों से संबंधित बीमारी है। किसकी कमी से होता है? विटामिन ए की कमी से होता है, आपको पता है। और विटामिन ए के अंदर मैंने आपको बताया था जीरोफ्थैल्मिया, नाइट ब्लाइंडनेस, ये सब किसका कारण बनते हैं बेटा? मीजल्स का। तो ये भी आपको पूछ सकता है कि कैरेटोमलेशिया में भी कौन सी बीमारी के लक्षण दिखने शुरू होते हैं? मीजल्स। तो बेटा ये भी किससे संबंधित है? मीजल्स से, ठीक है। खसरा, इसका संबंध भी खसरा से है, यानी विटामिन ए से होने वाली सारी बीमारियों के अंदर बच्चे के अंदर मीजल्स के सिम्टम भी दिख सकते हैं, मीजल्स, ठीक है। तो कैरेटोमलेशिया पर भी क्वेश्चन बना हुआ है बेटा। आओ आगे, आगे बात करते हैं कि आप लोगों का इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन और मैं बताती हूँ। हाँ, which is most difficult to block spreading of, यानी कि इस बीमारी को फैलना uh, या फैलने से रोकना सबसे कठिन है, ये भी पूछा गया था, ठीक है। अब देखो इधर आ जाओ, एक क्वेश्चन और आपको पूछा था, किस प्रकार की बीमारी को, किस प्रकार की बीमारी को, किस प्रकार की बीमारी को फैलने से रोकना, फैलने से रोकना कठिन है, बताओ जल्दी। अब मैं ऑप्शन देती हूँ आपको, यहाँ यहाँ पर ऑप्शन भी है मेरे पास बेटा। ऑप्शन क्या था पहला? वेक्टर, वेक्टर जनित रोग यानी कारक जनित रोग जो है उनको फैलना रोग फैलने से रोकना मुश्किल है। दूसरा जो दिया हुआ था मैन टू मैन, मनुष्य से मनुष्य के अंदर फैलने वाली बीमारियों को, मानव से मानव, ठीक है, ये ऑप्शन दिया हुआ था आप लोगों को, मानव से मानव। तीसरा दिया हुआ था वायु जनित रोग, वायु जनित, वायु जनित यानी एयरबॉर्न डिजीज, एयरबॉर्न। और थर्ड दिया हुआ था, फोर्थ दिया हुआ था जल जनित रोग।
वाटर बोर्न। अच्छा बता दो कौन सी बीमारी को फैलने से रोकना बहुत मुश्किल है, बताओ जल्दी से। ये क्वेश्चन था बेटा, ऐसे क्वेश्चन आएंगे, बताओ किस प्रकार की बीमारियों को फैलने से रोकना कठिन है, बताओ। वेक्टर वाली बीमारी जैसे कि मलेरिया था, प्रोटोजोआ से जो होती थी, वैसे मच्छर है, मक्खी है, ये वेक्टर होते हैं। मैन टू मैन या वायुजनित या जलजनित। तो बेटा ऑप्शन बिल्कुल एयरबोर्न होगा। क्यों? क्योंकि भैया जब पानी वायु उड़ेगी तो मनुष्य भी सांस लेंगे, मनुष्य के अंदर हो जाएगी बीमारी, और मक्खी मच्छर ये भी सब एयर में ही रहते हैं, और पानी के अंदर भी आप लोग क्या, पानी जो है हवा के द्वारा पानी भी इन्फेक्टेड हो सकता है। तो ये वाली बीमारी अगर एयरबोर्न डिजीज है ना तो इसको रोकना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, है ना, क्योंकि हवा सभी को चाहिए, पौधों को चाहिए, मनुष्य को चाहिए, जंतुओं को चाहिए, सभी हवा में सांस लेते हैं। तो एयरबोर्न डिजीज जो होगी वो फिर सभी में फैल जाएंगी। जैसे कोरोना मानव से मानव में फैल रहा था बेटा, एक दूसरे के टच में आने से फैल रहा था, तो डिस्टेंस रखा हम लोगों ने, दूरी रखी, दूरी बनाकर रखी छः फीट की, तो कहीं ना कहीं कंट्रोल कर पाए। लेकिन अगर हवा में ही इतना ज़्यादा फैल जाता तो फिर तो हर व्यक्ति को होता, चाहे कितनी दूरी बना लो तुम, हर व्यक्ति सांस ले रहा है तो उसके अंदर जाती है बीमारी। तो ऐसे करके भी क्वेश्चन आएंगे आप लोगों को, ठीक है। अच्छा एक क्वेश्चन था, system of storing and transporting vaccination is term as. बेटा जो आप लोगों की दवाइयाँ होती है ना, जो आप लोगों की टीका होती है, तो टीकाकरण जो होता है, इसको टीके लिख लीजिएगा, टीकों को संग्रहित, टीकों को संग्रहित व स्थानांतरित, टीकों को संग्रहित व स्थानांतरित करने की करने की विधि को क्या कहते हैं, करने की विधि को क्या कहते हैं, विधि को क्या कहते हैं। तो जब बच्चे आप लोगों को टीका लगाने वाली आते हैं, आपने देखा होगा आंगनवाड़ी से औरतें टीका लगाने आती हैं, तो वो ना एक थर्माकोल का बॉक्स सा होता है, उसमें अपने वैक्सीनेशंस को रखे रखती हैं। तो उस स्थान जो वो टीके को एक जगह से दूसरी जगह भेज रही हैं या टीके को संग्रहित कर रही है, स्टोर कर रही हैं, इस प्रक्रिया को किस नाम से जाना जाता है? तो इसे बोला जाता है बेटा कोल्ड चेन। आप लोगों ने देखा होगा उस थर्माकोल के अंदर कुछ आइस भरा रहता है, बर्फ, बर्फ में रखते हैं बेटा। क्यों? क्योंकि जिससे कि ये टीके वगैरह जो है ये खराब ना हो जाए, वैक्सीनेशंस एक्सपायर ना हो जाए, इसीलिए इस प्रक्रिया को कोल्ड चेन के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन है एग्जाम का, ठीक है, इसका एग्जाम का क्वेश्चन है बेटा, याद रखना। आगे देख लो, एक और क्वेश्चन पूछा था, परिवार नियोजन के ऊपर आ गया था बेटा। परिवार नियोजन, परिवार नियोजन के लिए किस धातु का, के लिए किस धातु का यूज करते हैं, किस धातु का उपयोग करते हैं बेटा, परिवार नियोजन के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है, ये पूछा है।
परिवार नियोजन के लिए किस धातु का यूज करते हैं बेटा? आंसर दे दोगे कॉपर, ठीक है। कॉपर, कॉपर की क्या लगाई जाती है? कॉपर की लगाई जाती है बेटा आ, जो महिलाएं होती हैं उनके अंदर आईयूडी, ठीक है, आईयूडी, ये कॉपर की लगी हुई होती हैं, कॉपर की लगाते हैं जो आप लोगों की आईयूडी होती है। अब आप लोग पूछोगे कि आईयूडी क्या होती है, तो इसकी फुल फॉर्म लिख लीजिएगा बेटा, ठीक है, intra uterine contraceptive device, intra uterine contraceptive device, ये होती है बेटा इसकी फुल फॉर्म। ये हिंदी में रहेगी, ये इंग्लिश में रहेगी, आईयूडी। तो परिवार नियोजन के लिए कॉपर की आईयूडी लगाई जाती है, ठीक, कॉपर धातु का यूज करते हैं परिवार नियोजन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ये पूछा था बेटा कि डिंब वाहिनी नलिका को निकालना, ठीक है, लिख लीजिएगा इसको भी, डिंब वाहिनी, डिंब वाहिनी नलिका को निकालना, निकालना या बांधना, निकालना, नलिका को निकालना या बांधना क्या कहलाता है, कहलाता है। तो बेटा डिंब वाहिनी नलिका होती है फैलोपियन ट्यूब, यानी महिलाओं के अंदर होती है ये। तो जब इसको निकाल देते हैं महिलाओं के अंदर से या इसको बांध देते हैं तो इस प्रोसीजर को कहा जाता है बेटा ट्यूबेक्टोमी। क्या कहते हैं इस इस प्रोसीजर को बोलते हैं ट्यूबेक्टोमी, ठीक है। ये क्वेश्चन भी पूछा हुआ है, ट्यूबेक्टोमी। अब देखो अगर आपको इस बार पूछ ले कि पुरुषों के अंदर, पुरुषों के अंदर होती है एक नली, वास डिफरेंस नली। पुरुषों में कौन सी नली है जिसके जिससे उनके अंदर क्या की जाती है, नसबंदी। ये महिला की नसबंदी है बेटा, ट्यूबेक्टोमी। ये क्या बोल, इसको क्या बोलते हैं, महिला नसबंदी। ये महिलाओं के अंदर नसबंदी होती है बेटा, महिला नसबंदी को बोला जाता है ट्यूबेक्टोमी। अब पुरुषों में पूछ ले आपको कि पुरुषों के अंदर कौन सी नलिका है जिसको नसबंदी के दौरान काट दिया जाता है, बंद कर देते हैं, तो आप लोग बता दोगे वास डेफेरेंस, वास डेफेरेंस नलिका को निकालना या बांधना, निकालना या बांधना क्या कहलाता है, ये आपको पूछ ले, ठीक है। आप लोग बता दोगे कि पुरुषों के अंदर जो वास डिफरेंस नलिका है जब इसको बांध देते हैं या निकाल देते हैं तो इस प्रोसेसर को बोला जाता है बेटा, आप लोग बोल दोगे वैस्कोटेमी, ठीक है, वैसेक्टोमी।
को बोलते हैं वैसेक्टोमी। और ये पुरुषों के अंदर नसबंदी होती है, इसको पुरुष नसबंदी बोलते हैं। ये होती है पुरुष नसबंदी। ये महिलाओं के अंदर नसबंदी है ट्यूबेक्टोमी, और वैस्कोटोमी जो होती है ये पुरुषों के अंदर नसबंदी है। तो ये क्वेश्चंस आप लोगों को पूछे गए हैं एग्जाम में, ठीक है, ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अच्छा <clears throat> अब बताओ आप लोग, किसी को कोई दिक्कत, ये बताओ जल्दी। इस तरीके के क्वेश्चंस हैं जो आप लोगों को एग्जामिनेशन में बेटा पूछे जाएंगे। हम्म हाँ, एक क्वेश्चन और आप लोगों को लिख लेना है। देखो माला डी के ऊपर क्वेश्चन आया हुआ है। माला डी, माला डी किस प्रकार की, किस प्रकार की गर्भ निरोधक, किस प्रकार की गर्भ निरोधक है? माला डी किस प्रकार की गर्भ निरोधक है बेटा? तो आप लोगों को पता है ये पिल्स के रूप में आती है, पिल्स, यानी कि पिल्स क्या होती हैं आप लोगों को पता है ना, पिल्स होती है गोलियां, जो खाने वाली गोलियां हैं। कई बार तो लिक्विड आती है दवाइयाँ पीने वाली, कई बार इंजेक्शन वाली दवाइयाँ आती हैं, कई बार आती हैं गोलियां। तो माला डी एक पिल्स है बेटा, एक गर्भ निरोधक पिल्स के रूप में इसको जाना जाता है। ऐसे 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 क्वेश्चन आप लोगों को बनकर आएंगे एग्जाम के अंदर। तो मैंने ये बता दिया आप लोगों को, ठीक है, हाँ ठीक। तो ये आप लोगों को कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन थे जो कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं, एक दो क्वेश्चन ऐसे भी मिलेंगे आपको, तो आप लोगों ने पढ़ लिया होगा। बाकी बीमारियां मैंने आप लोगों को बता दी थी। एक बार अगर देखें तो जीवाणु से होने वाली बीमारियां कौन कौन सी थी, आपको मैंने ट्रिक लिखवाई थी। पंडित का टीका न्यू है, ठीक है, पंडित का टीका न्यू है, इसमें आप लोगों को सारी बीमारियां मैंने बता दी थी, कुछ एक्स्ट्रा भी कराई थी बेटा। विषाणु से होने वाली सारी बीमारियां मैंने आपको लिखवा दी थी, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ के आओगे यहाँ से। क्या क्या था बेटा? ए चाचा इन्हें डांटो, लिखवाया था ना, पूरे दिमाग में आ रही होंगी उन बच्चों के। ए चाचा इन्हें डांटो, इन्हें डांटो, खरे गाल पे छापो, खरे गाल पे छापो, ये भी बताया था मैंने आपको। इसमें आने वाली सारी बीमारी आपने कर ली थी। मैंने आपको प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारियां बताई थी बेटा, ठीक है। डीएम पी के सिंह मैंने आपको ट्रिक बताई थी, डीएम पी के सिंह। मैंने आपको कवक से होने वाली बीमारियां बताई थी बच्चे, फंगस से होने वाली बीमारियां क्या थी?
गंजा दामाद खाए फ्रूट, गंजा दामाद खाए फ्रूट। जिन भी बच्चों के ये रिवीजन रह रहे हैं ना, जाकर एक बार अभी रिवीजन कर लेना बेटा, या रात को जब भी टाइम मिले, ठीक है। बाकी कोशिका वाला चैप्टर आपने पूरा कर लिया होगा, सेल कोशिका मैंने आपको बहुत अच्छे से कराया था चैप्टर बेटा, कोशिका सेल वाला चैप्टर, वहां से क्वेश्चंस बन सकते हैं पूरा <clears throat> कि कोशिका के अंदर जितने भी कोशिकांग हैं उनका नाम क्या है, उनका काम क्या है, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैंने आपको बहुत अच्छे से क्लास में करा दी थी। आप लोगों को ब्लड वाले टॉपिक से मैंने आपको चीज़ें करा दी, रुधिर, ठीक है। बाकी श्वसन तंत्र मैंने आप लोगों को डलवाया था और आप लोगों ने वो देख लिया होगा, अच्छे से समझ लेना। नर्वस सिस्टम मैंने आप लोगों को करवाया था, उसमें भी आप लोगों को चीज़ें पढ़ लेनी है। बाकी मैंने आपको सर्कुलेटरी सिस्टम, सर्कुलेटरी सिस्टम से भी क्वेश्चंस बताए थे या आप लोगों को समझाया था बहुत अच्छे से, ठीक। डाइजेस्टिव सिस्टम से भी बन सकते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम। और बेटा आपकी बॉडी में जो ग्लैंड्स पाई जाती है, ग्रंथियां, वो आपने सब रिवीजन कर लिया होगा चीज़ें, ठीक है। और आप लोगों को बीमारियां तो कराई कराई हैं, नाइट्रोजन साइकिल, इकोलॉजी और आप लोगों की जितनी भी एक्स्ट्रा चीज़ें हुई हैं क्लास में वो सब एक बार रिवाइज कर लिया कर ली होगी आप लोगों ने। प्लस ये जितने भी मैंने आपको क्वेश्चंस कराए हैं इनको भी बड़े प्यार से एक बार देख कर जाओगे, ठीक है। जितने भी मल्टीपल चॉइस कराए हैं और जितने भी मैंने अभी भी लिखवाए थे या जितने भी वन लाइनर क्वेश्चंस, इनको देख कर जाना, डरना किसी को नहीं है। पेपर एकदम सिंपल आता है बेटा, पेपर एकदम सिंपल आएगा, एक, एकदम अच्छे से करके आओगे आप। और मैराथन में तो हमारा बहुत सारा सिलेबस हुआ ही था, वहाँ तो मैंने बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको कराए ही थे, ठीक है। समझ में आ गई बात, बताओ। तो <clears throat> अब मुझे बताओ किसी बच्चे को क्या दिक्कत है। हाँ, नर्वस सिस्टम बोला ना मैंने, नर्वस सिस्टम कराया था। और ब्रेन के अंदर ब्रेन का अग्रभाग कौन सा है, पश्च भाग कौन सा है, इसको एक बार देख लो। देखो आपका जो ब्रेन होता है ना, आपका जो मस्तिष्क होता है, ये तीन भाग में बटा हुआ है। आपका मस्तिष्क तीन भाग में बटा हुआ है। देखो एक तो होता है अग्र मस्तिष्क, ठीक है, इसके पार्ट पूछ लेगा, अग्र मस्तिष्क जिसको आप लोग बोलते हो फोर ब्रेन, फोर ब्रेन, इसके पार्ट पूछ लेगा आपको। फिर होता है बेटा मध्य मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, इसके पार्ट पूछ लेगा, ठीक, जिसको आप लोग मिड ब्रेन बोलते हो, मिड ब्रेन, ठीक। और <clears throat> उसके बाद होता है आप लोगों का पश्च मस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क, इसके पार्ट आपको पूछ लेगा, जिसको आप लोग हिंड ब्रेन या हाइंड ब्रेन बोलते हो। अब एक चार्ट में मैं इन तीनों के पार्ट आपको बता देती हूँ। देखो अग्र मस्तिष्क के तीन भाग आपको पढ़ने हैं। सबसे पहला है सेरिब्रम, सेरिब्रम ये सबसे बड़ा भाग है, पूरे मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है ये, ठीक है। इसके बाद आता है बेटा आप लोगों का थैलेमस, या हाइपोथैलेमस लिख लो, फिर थैलेमस लिख लो, हाइपोथैलेमस, ठीक है, हाइपोथैलेमस। ये हाइपोथैलेमस जो होता है आप लोगों का, ये आपकी भूख प्यास इन सबको कंट्रोल करता है। भूख को बेटा, प्यास को, ठीक है, यानी कि जो थर्स्ट लगती है, प्यास और प्यार हो गया बेटा, घृणा हो गई, ठीक है, ये सब यही कंट्रोल करता है। प्लस आपकी बॉडी का तापमान भी यही नियमित करता है, टेम्परेचर भी यही नियमित करता है, इसीलिए इसको थर्मोमीटर भी बोलते हो आप लोग, थर्मोमीटर भी बोलते हो इसी को, हाइपोथैलेमस को। और तीसरा है बेटा थैलेमस। ये थैलेमस क्या काम कर रहा है? ठंडे और गर्म की पहचान कराता है, ठंडे व गर्म की पहचान। कई बार ठंडी चीज़ जैसे चाय पी आपने, गर्म लगी, आपने कोल्ड ड्रिंक्स पी तो ठंडी लगी, ये कौन फील करा रहा है? हाई, ये आपका थैलेमस ठंडे गर्म की पहचान करा रहा है, ठीक है। तो आ जाओ मिड ब्रेन पर, यहाँ लिख रही हूँ मिड ब्रेन के पार्ट वाइट कलर से। दो पार्ट होते हैं मिड ब्रेन के, एक तो होता है सेरिबल पेंडिकल, सेरिबल पेंडिकल, ठीक है, सेरिबल पेंडिकल, और एक होता है आप लोगों का जो हिंड ब्रेन, जो मतलब आपका मध्य मस्तिष्क है, के बारे में एक पॉइंट और लिख लेना, ये सबसे छोटा ब्रेन होता है, पूछ ले आपको, ये सबसे छोटा है, सबसे छोटा है, ठीक है। तो एक पार्ट हो गया सेरिबल पेंडिकल और एक हो जाता है आप लोगों का कार्पोरा, कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना, क्वाड्रिजेमिना, ये दोनों पार्ट होते हैं मिड ब्रेन के, ठीक है। और ये दोनों ही आप लोगों के क्या करते हैं, अग्र मस्तिष्क को पश्च मस्तिष्क से जोड़ने का काम करते हैं, यानी बीच का मस्तिष्क है तो आगे वाले को पीछे वाले से जोड़ने का काम कर रहा है, ठीक है, और सबसे छोटा भाग है। अच्छा, हिंड ब्रेन जो होता है इसके तीन भाग है, लिख लेना, सेरिबेलम, सेरिबेलम जिसको छोटा दिमाग बोलते हैं, आज ही बताया था आपको, ये छोटा दिमाग है और ये आपकी बॉडी का बैलेंस बनाता है बेटा, क्या बनाता है? बैलेंस। आगे है पोन्स, या पहले लिखना मेड्यूला ऑब्लोंगाटा, मेड्यूला ऑब्लोंगाटा, ये भी आपका पश्चिम मस्तिष्क का भाग है, मेड्यूला ऑब्लोंगाटा। और लास्ट है बेटा पोन्स, ठीक है। पोन्स आपके श्वसन तंत्र को नियंत्रित करता है, श्वसन तंत्र को। और मेड्यूला ऑब्लोंगाटा बेटा हिचकी, उल्टी, खांसी, कहाँ लिख दूँ, यहाँ लिख रही हूँ, ठीक है, पिंक कलर से लिख रही हूँ। हिचकी आना बेटा, ठीक है, हिचकी आना, उल्टी आना, खांसी आना, छींक आना, डकार आना, इन सबको कंट्रोल करता है कौन? मेड्यूला ऑब्लोंगाटा, ठीक है। समझ में आ गई बात? चलो, तो एक चार्ट में ये पूरा ब्रेन हो गया आप लोगों का, ठीक, एक चार्ट में ये पूरा ब्रेन हो गया।
हाँ कुछ बेटा अब आप लोगों ने जो कर लिया ना, एक्स्ट्रा ब्रेन पर बिल्कुल भी आप लोगों को ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना है। जितना हो गया बहुत है, अच्छे से कर पाओगे आप लोग। सिर्फ ये क्वेश्चन मैंने वन लाइनर के फॉर्म में क्यों दिए, जिससे आप सीधा सीधा बस पढ़ लो और आंसर आपको याद रहे और आप कर कर आ जाओ, ठीक है। तो सीधा सीधा बस एक बार रिवाइज करना है, बाकी थ्योरी में जाओगे तो डिटेल में जाओगे, चीज़ें डिफिकल्ट हो जाएंगी, उलझ जाएगी, फिर आप उलझन में पड़ जाओगे। तो जस्ट सीधा सा सीधा क्वेश्चन एक बार देखो, नज़रों से घुमाओ, हो सकता है कल की शिफ्ट में आपको मिल जाए, ठीक है। पॉसिबिलिटीज़ पूरी है, बाकी एग्जाम बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं आएगा, इजी लेवल रहेगा, अच्छे से एग्जाम देकर आओगे। ऑल द बेस्ट सभी बच्चों को, हमारा आशीर्वाद, बहुत सारा प्यार, आपका एग्जाम एकदम बढ़िया जाए, ठीक है। बाकी बताओ कोई दिक्कत, PDF मैं डलवा दूंगी आपको, फ्री PDF फोल्डर में मिल जाएगी Rojgar with Ankit application के अंदर, ठीक। चलो बहुत बढ़िया, बताओ जल्दी से, किसी बच्चे को अब क्या दिक्कत है? डरना नहीं है मेरे शेरों, मेरे शेरों डरना नहीं है। डरोगे तो जो डर गया वो मर गया, ठीक है, या जो डर गया समझो घर गया, और आपको घर नहीं आना, आपको सिलेक्शन लेकर अपनी पोस्टिंग पर जाना है। तो आपको क्या करना है, डरना नहीं है बेटा, ठीक है। हाँ जी, मैराथन में कुछ क्वेश्चंस कराए थे अच्छे से, प्लांट किंगडम से भी कराए थे बेटा, प्लांट टिश्यू से, प्लांट हार्मोन से, होप आप लोगों ने अच्छे से कर लिए होंगे। इससे ज़्यादा डिटेलिंग में प्लांट में नहीं आएगा, ठीक है। मेनली फोकस एनिमल्स के ऊपर रहेगा, जो आपको बहुत अच्छे से कराया है, आपको कर लेना है। तो प्लांट किंगडम से जो थोड़े बहुत क्वेश्चंस बनेंगे वो मैंने आपको मैराथन में सारे इंक्लूड करे थे, ठीक। और मैराथन जिन बच्चों ने अटेंड करी होगी उनको डर बिल्कुल भी नहीं लग रहा होगा, ठीक भाई बच्चों। तो कुछ क्वेश्चंस लगे होंगे यहाँ पर डिफिकल्ट, जस्ट पढ़ना है उनको, एक बार रिवाइज करना है, बाकी कोई परेशानी नहीं, कोई समस्या नहीं। अब बेटा अभी आपकी और भी मैराथन्स होंगी जैसे मैथ्स वगैरह की, तो उनको अटेंड करिए। रात को आराम से एक बार जस्ट रिवाइज करके चीज़ों को आराम से अच्छी नींद लेना और फिर अपना एग्जाम देने। तो राम राम, शुक्रिया, धन्यवाद। होप आपको इम्पोर्टेंट कंटेंट लास्ट टाइम में दिया है, आप, आप लोगों की जो मेहनत है वो आपके काम आएगी। तो बेटा धन्यवाद, शुक्रिया। कोशिका बता दें शॉर्ट में, एक बच्चा पूछ रहा है बेटा कोशिका शॉर्ट में आप लोगों को मैंने बताया था कि जो सेल होती है, सेल यानी कोशिका, ये पूरा टॉपिक मैंने बहुत अच्छे से आपको क्लास में कराया था। तो कोशिका के अंदर जितने भी कोशिकांग हैं, ठीक है, जितने भी कोशिकांग हैं बेटा वो अच्छे से कर जाना। अब कोशिकांग जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया कर लेना अच्छे से, माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, उसका काम क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया का नाम क्या है, क्या क्या माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, खोज किसने करी ये बेटा। प्लास्टिड बहुत अच्छे से कर लेना, प्लास्टिड जिसमें आप लोगों ने क्लोरोप्लास्ट पढ़ा था, क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, इसी में आप लोगों ने पढ़े थे क्रोमोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट जो सभी रंगों को देने का काम करते हैं, और ल्यूकोप्लास्ट, ठीक है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको कराई थी। ठीक, मैंने आप लोगों को पढ़ाया था कोशिका के अंदर कोशिका झिल्ली, कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति के बारे में पूछ ले, ठीक है, कोशिका झिल्ली के बारे में पूछ ले आप लोगों को, कोशिका झिल्ली के बारे में पूछ ले, ठीक, ये भी मैंने आपको कराया था। और कोशिका के बारे में आप लोगों को पूछ लेगा कि जब समान प्रकार की कोशिकाएं आपस में जुड़ती हैं तो क्या बनाती हैं, बताया था ना, ऊतक बनाती हैं, टिश्यू बनाती हैं। तो ये टिश्यू वाला टॉपिक भी मैंने आपको बहुत अच्छे से कराया था, इसको भी देख लेंगे आप लोग, ठीक है। और कोशिका के अंदर ईआर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या होते हैं, राइबोसोम क्या होते हैं, ठीक है, और गोल्गी बॉडी क्या होती है, ये सारी चीज़ें एक बार देख लेना। लाइसोसोम क्या होते हैं बेटा, ठीक है, लाइसोसोम क्या होते हैं। तो ये सब तो अभी पढ़ाना पॉसिबल नहीं है और ना ही आपके पास टाइम है, क्योंकि आपको रिवीजन भी करनी है अभी चीज़ें, अभी और भी मैराथन होंगी, बहुत बड़ा टॉपिक हो जाएगा। जस्ट मैंने आपको याद करा दी है चीज़ें कि इन इनको एक बार अच्छे से देख लेना, ठीक है बेटा। प्रोकैरियोटिक कोशिका क्या होती है, यूकैरियोटिक क्या होती है, प्रोकैरियोटिक कोशिका क्या होती है बच्चे, और यूकैरियोटिक क्या होती है, ठीक है, ये सारी चीज़ें। कवक की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है, काइटिन की, कराया था, ठीक है। और जीवाणु की किसकी बनी होती है, ग्लाइकोप्रोटीन की बेटा, ग्लाइकोप्रोटीन की, ये भी कराया था आप लोगों को। ये सारी चीजें हैं जो आपको करनी है, ठीक। चले तो आगे, काइटिन काइटिन, ठीक। चलो तो अब ज़्यादा प्रेशर नहीं लेना है, अब जितना हो चुका है जैसे हो चुका है बस एक बार पढ़ना है आप लोगों को। बाकी राम राम, धन्यवाद, शुक्रिया।